तो आए जाइए कि आइख की आइज है आल्लाही मैं शाहित्वाण इरवाज्जीम स्मिल्लाही रुह्माण इरखी मैं असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूं आपका होस्ट मुहमद याकूब और आप दिख रहे हैं यूट्यूब चैनल अब हमने प्रॉपरली इस कॉंटेंट राइटिंग के कोर्स को स्टार्ट करना है तो मैं बिल्कुल औरेडी पहले मेरी चैनल के ओपर वीडियो पड़ी हुई हैं मैं उनको उनके ओपर इक्तफा नहीं करूंगा ना ही मैं यह कहूंगा के पहले वीडियो से सीखना चाता है फ्रॉम स्क्रैच से लेके आप प्रोफेशनल लेवल तक जाना चाते हैं तो उस परपस के लिए कॉंटेंट राइटिंग मैं आज स्टार्ट करने जा रहा हूं इसका यह आज फर्स्ट लेक्शर है अब हम मूव करते हैं के कॉंटेंट राइटिंग बेस पास प्रॉपर टूर्स जब तक नहीं होंगे आप कभी भी आगे अपने उस मकसद में कामयाब नहीं हो सकते हैं तो दोस्तों फर्स्ट आफ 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 आपको पता होना चाहिए कि आपने अगर कॉंटेंट राइटिंग करनी है तो उसके लिए आपके पास यह तो पर्सनल क यह उस्तीक लोग मुझे राफ़ा करते हैं कर सकते हैं किया हम मुबायल के उपर कौंटेंट राइटिंग कर सकते लेकिन वो आपका काम का का sprint कर सकते сожалए लेकिन उसकी लौनेट को अच्छे त्रीके से प्रिजेंट कर सकें दूसरी बात आप ने अब कंप्यूटर को अन कर लिया कंप्यूटर को अन करने के बाद अब आपने जो काम करना है आपके पास MS Office का Software Install होना चाहिए तो सबसे पहले आपके पास Computer या Laptop होना चाहिए दूसरी बात इसमें MS Office का Software Install होगा उसमें से हमने जिस पे काम करना है That is MS Word MS Word उसके अंदर Install होना चाहिए MS Word को कैसे यूज़ करते हैं इसको अगर आपने समझना है तो इसकी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में पूरा एक Playlist है वो मिल जाएगी ताके अगर आपको MS Word यूज़ नहीं करना आता तो आप उसको इसली यूज़ कर सके उसके बात आपने करना किया है आपको थोड़ी सी Research आनी चाहिए आपने जो भी काम करना है उस काम के लिए आपको Research करना पड़ेगी Search Engines में जाके Google में जाके आपको Different Topics के उपर आपको Research करना आना चाहिए अगर आप Research कर सकते हैं तो आप Content Writing में बड़ी जल्दी आप Adjust हो जाएंगे तो उसके लिए आपको Different Angles से आपको Research करना आनी चाहिए आपने जब अपने कोई भी Topic आपको Client Assign करेगा उस Topic के बारे में थोड़ी बहुत नौलीज जो आपके पास Available होगी लेकिन उसके इलावा आपने मजीद आपने Research करना है कि इस Field के अंदर और क्या क्या चीज़े हैं उनको Research करें उनको समझें समझने के बाद आपने उसको अपनी राइटिंग के अंदर आपने उसको Explain कर देना होता है देखें वह एक कहावत बुली जाती है कि हमने वील को दुबारा से इन्वेंट नहीं करना चीज़े पहले से वेलेबल है चस्ड आपने वहां से ऑवर व्य्यले Smith लेने के बाद आपने उसको Parad firm कर देना है अब Research करने के बाद आपको अब तब जहरी बात है अदम उसको Tipe करना है वर्ड के उपर तो Typing करने के लिए टाइप करने के लिए आपको फिर आपको टाइपिंग भी आनी चाहिए ठीक है आपको कीबोर्ड का यूस आना चाहिए कीबोर्ड के उपर आपने लिखना है कीबोर्ड को यूस करके आपने जब लिखना है तो उस पर लिए आपको फिर टाइपिंग भी आनी चाहिए तो उसके लिए आपने क्या करना है? आपने एक टूल सीखना है तैट इस ग्रामरली ग्रामरली के वीडियोज पहले पड़ी हैं लेकिन उसके बावजुद मैं आपको जीरो से सिखांगा के कैसे हम यूज करते हैं कैसे हम सिस्टम में यूज कर सकते हैं कैसे हम इसको ऑनलाईन यूज कर सकते हैं कैसे हम वेब साइ्ट के अब जाके इसको यूज कर सकते हैं ठीक हो गया अब blas vezes के बाद अब आपने काम भी कर लिया अने असरे grammar भी चेक लियी देन बारी आती है कि आपने अब उसमें प्लैजरिजम को रिमूव करना है प्लैजरिजम के बारे में बहुत से लोग जो नियू कमर्स हैं उनको नहीं पता होगा प्लैजरिजम क्या होता है प्लैजरिजम का मतलब होता है कि आपने किसी का काम आपने कौपी पेस्ट कर दिया है मिसाल के तोपर आप लिखने जा रहे थे कॉंटेंट राइटिंग क्या होती है कॉंटेंट राइटिंग के बारे में आपने सर्च किया बहुत सारी वेबसाइट के उपर कॉंटेंट राइटिंग के बारे में लिखा हुआ है आपने क्या किया अपने उसी को देखकर आपने अपने वर्ल्ड प्लेजराइजड हो जाएगा और क्लाइट कभी भी प्लेजर इज्व्ट वाला काम accept नहीं करता चाहे जितना मरजी प्लाइज़ अच्छा क्लाइज़ हो अगर आपने उसको प्लेजरिज्व वाला काम देना शुरू कर दिया तो कभी भी वो दुबारा आपके पास नहीं आएगा क्योंकि उसने काम करवाना है उसने पैसे बेर करने है उसका टाइम बड़ा कीमती है तो जो पैसे दे कर वो आपसे प्लैजराइज काम ले रहा है वो ही पैसे किसी और को दे के उससे quality वाला work ले लेगा जिससे क्या होगा उसका काम भी पैसे बच जएगा टाइम भी बच जएगा अब प्लैजरिसम के बाद NES्ट लग्यारी आती है के आपने उस काम को send करना है क्लाइन को क्लाइन को send करने के लिए आप कैसे send करते हैं बहुत से लोग WhatsApp के उपर इसको आपस में एक्सचेंज कर रहे होते हैं कुछ लोग Skype के जरीए से एक्सचेंज कर रहे होते हैं कुछ लोग क्या करते हैं उसको email के थूरू send करते हैं यहां फिर अगर आप किसी freelancing website के उपर काम कर रहे हैं तो आप आपने वहीं पर जहां पर आपने क्लाइंट क्लाइंट ने आपको काम असाइन किया है वहीं पर जाके आपने काम को upload कर देना होता है उसमें जब अपने काम कर लिया काम करने के बाद आपने उसको send कर दिया उसके बाद आपने ना क्लाइन्टória के साथ इनटच रहना होता है क्लाइन्ट कभी ऊपसे राप्ता कर कर ने किस में शम्राइब कर देंए अगर अगर फडुम्स के उपर देंग अबर कुछ पे करेगा एक्स्ट्रा लेकिन अगर पे नहीं प्रता तो यह हमारे moral responsibility है हम उसको free of cost करके दे उसकी reason क्या है कि वो बंदा हमें उसका pay कर चुका है तो after sale जो services हम देते हैं ये हमारे business को grow करने में हमारी बड़ी help करती है तो अगर आपने business को grow करना है तो उसके लिए आपने client को maximum level तक जा के आपने उसको support करना है ताके वो next time ना के खुद आए बलके साथ और बहुत से लोगों को ले कर आएगा थोड़ी सी चीजें है कुछ चीजें अगर आप इनके उपर focus करेंगे तो आप बहुत जल्दी content writing की field के अंदर एक professional के तोर पर सामने आ जाएंगे तो दोस्तो ये था आज का lecture जिसमें मैंने आपको बताया कि कौन कौन सी चीजें आपको required होती है अगर आप content writing की field में professionally in होने जा रहे हैं तो आपको किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा कौन कौन सी चीजें आपको आने चाहिए उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी मिलते हैं अगली वीडियो के साथ Allah अफीज असलाम लेकिम दोस्तों मैं हूँ आपका होस्त मुहम्मद याकूब और आप देख रहे हैं मुआसे यूट्यूब चैनल professional content writing course के class number two में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ इससे पहली वरी क्लास में आपने बहुत जबर्दर सपना रिस्पॉंस शो किया है जिसकी वज़ा से अब मैं मजीद energetic हो गया हूँ कि आपको maximum maximum चीजें आपको सिखा दी जाएं ताके आप in future एक अच्छे professional content writer के तोर पर सामने आ सके तो आज की जो वीडियो है वो बेस करती है what are the various types of content writing content writing की कितनी types हैं और किस type में हम क्या काम करते हैं जब आपने in future content writing की field में जाकर आपने काम करना है चाहे आप local clients के लिए काम कर रहे हैं या आप international clients के लिए through freelancing या direct contact के आप काम कर रहे हैं आपको different different types की content writing की categories को आपको choose करना पड़ेगा कोई client आप से कोई काम करवा रहा है कोई client कोई काम करवा रहा है लेकिन सब में करना आपने write ही है लिखना ही है ठीक है तो उसके लिए मैं अभी आपको explain करता हूँ के content writing की basically कितनी types हैं so there are five different major categories of content writing content writing की major पांच बड़ी-बड़ी types हैं जिन में से first one है उसे हम कहते हैं SEO Search Engine Optimization SEO content writing SEO content writing क्या होती है SEO content writing का दूसरा नाम है web content writing आप websites के लिए काम करते हैं number two आता है blogging number three पे आता है social media writing number four पे आता है ads and sales copy writing number five पे आता है creative writing यह पांच बड़े-बड़े heads हैं यह पांच बड़े-बड़ी categories हैं जिन में companies काम कर रही हैं जिन में लोग आपसे content लिखवाते हैं चाहे आप किसी भी websites के लिए काम कर रहे हैं अब मैं आपके सामने इनको थोड़ा-थोड़ा explain करता हूं ताके आपको समझने में और इन में इनको आपस में compare करने में आपको असानी हो जाए तो number one पे हम बात करते हैं कि SEO content writing या website के लिए जो content लिखा जाता है वो क्या होता है देखें अगर आपने अपनी online presence को शो करना है आपने online अपने आपको शो करना है अपने business को शो करना है अपनी service को शो करना है तो उसके लिए आपको आपकी website की जरूवत पड़ेगी अब website के उपर जब तक content नहीं होगा आपकी website का क्या मतलब है आप कौन सी service देते हैं आप कौन सी products को sell कर content writing वाले बंदे आपको बहतर से बहतरीन content लिख कर देते हैं जो के SEO based होता है क्योंकि website की आपने ranking को increase करना होता है ranking को increase करने के लिए आप different keywords के ओपर काम कर रहे होते हैं keywords कैसे select किये जाते हैं यह आपका कोई concern इसमें नहीं होता जिस बंदे ने आपसे SEO content writing करवानी है वो आपसे आपको keyword दे कर काम करवाएगा वो खुद से उसने keyword search की होंगे और आपको कहा होगा कि मैं यह फुलां-फुलां page के लिए काम करवा रहा हूं ठीक है यह page name है और उसमें आपको चार से पांच keywords दी होंगे उन keywords को आपने लिखना है और उसकी मज़द से आपने अपना content create करके उसको दे देना है नमबर टू पर आता है blogs writing blogs writing क्या होती है कि अगर समझ लें कि आपका जो website है वो आपकी business की आपकी online presence की foundation है बुनियाद है तो blogging जो है वो समझ लें के उस foundation के अंदर different rooms है different आपने छोटे-छोटे boxes बना दी है जिसमें आज इससे आपकी website की एक ranking में इदाफा होता है जैसे घर होता है एक कमरा होता है एक घर है उसके अंदर different पर different camera होते हैं तो ऐसे ही आपकी जो website है वो आपका घर है और उसके अंदर आपने different portions बना दी है कि यह portion फ्लाँ category का है यह portion फ्लाँ category का है यह portion फ्लाँ category का है अब यह जो portions होते है that is called blogs ब्लॉक्स ब्लॉक्स जो होते हैं यह basically इस लिए के लिखुए जाते हैं कि आप अपनी website के उपर traffic को generate कर सके देखे SEO content writing तो आपने एक दफ़ा करवा ली उसको थोड़ा बहुत आप थोड़ा बहुत minor सा आप उसको change करते रहते हैं लेकिन बार-बार आप उसको change नहीं करते गूगल ने एक दफ़ा आपकी website को पढ़ लिया और rank कर दिया अब उस ranking को आपने आइस्ता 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 गूगल के top pages के अंदे top searches में लेकर आना है उसके लिए अब आपके जो blogs हैं यह आपकी help करते हैं अगर आप रोजाना की base पर blogs लिखते हैं या आप weekly basis पर तीन से चार blog आप add कर लेते हैं तो मंतली आपके 12-13 blogs बन जाएंगे जो के एक बहुत अच्छी average है अगर किसी भी website के उपर इतने blogs लिखे जाएं तो आप easily उस website की ranking को increase कर सकते हैं यह अभी मैं मैं आपको ना जस्ट थोड़ी सी information दे रहा हूं हर category की आगे मैं चलके ना हर category के उपर आपको separate video दूंगा ताके आप उसको easily समझ सकें के अच्छा यार आज वाली class जो है ना वह SEO content writing पर base करती है आज वाली class जो है वह base करती है blog writing पर आज वाली class पर base करती है तो इस तरह से आपको समझना असान होगा क्योंके मेरा मकसद यह नहीं है कि मैंने सिर्फ videos पर views लेने है मेरा मकसद है कि मैंने आपको maximum maximum information provide करनी है ताके in future आपको किसी किसम की परेशानी का सामना ना करना पड़े otherwise कोई मसला होगा तो मेरा नम नमबर चैनल के उपर available है नीचे आपको नजर भी आ रहा होगा वहां पर आप उनसे content करके तो अपना issue जो है वो resolve कर सकते हैं लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपका कोई issue आई ही ना तो blocks के बारे में आपने समझ लिया क्या होते हैं कि आपकी websites की ranking को improve करने के लिए आपकी बड़ी यह help करते हैं क्यूंकि इस पे आपको fresh content मिल रहा होता है number 3 पर आता है इसे हम कहते है social media writing देखे आज हर बड़े से बड़ी website बड़ी से बड़ी organization आज online market के अंदर available है अब online market के अंदर आने के लिए online market में काम करने के लिए आपको social media के उपर अपनी presence को show करना पड़ता है कि भाई हम facebook पे भी है हम twitter पे भी है हम linkedin पे भी है हम instagram पे बड़े बड़े जितने भी हमारे platform social media के relevant है उन सब के उपर हमारे और हमारी business के brand के pages बने हुए है profiles बनी है आप वहां से भी हमें contact कर सकते हैं तो social media के उपर भी आपने जो content लिखना है जो pictures आपने वहां पर show करनी है उन pictures के उपर भी content आता है तो वह content लिखने के लिए social media writers की जरूवत पड़ती है तो अगर आप social media content writing के तोर पर content writers के तोर पर आप अपनी field को अपने carrier को चलाना चाहते हैं तो वह भी possible है आप ये काम भी कर सकते हैं जी number four पर आता है advertising and sales copywriting देखें आपने advertise करना है आपने अक्सर देखा होगा के facebook के उपर आपकी जो sponsored ads चल रहे होते हैं उनके उपर एक specific सा content लिखा होता है अब वह content design करना एक बहुत बड़ी महारत की बात होती है हर बंदा उसको design नहीं कर सकता तो अगर आपके पास इतनी creative skills हैं कि आप लोगों के लिए एक अच्छा content create कर सकते हैं तो फिर आप advertising and sales copy writing के लिए भी आप apply कर सकते हैं ये काम भी आप कर सकते हैं अच्छा इसमें कोई इसी वैसी rocket science नहीं है जस्ट आपने क्या करना होता है कि आपने जो भी आपने एड़ चलाना है जो भी आपने लोगों को अपना कोई product दे रहे हैं कोई आप discount दे रहे हैं कोई भी आप promotion दे रहे हैं लोगों को तो वह base करती है आपके उस ads के साथ आपके उस लिखे हुए content क साथ के जिसको पढ़ते ही लोग क्लिक कर देते हैं यह आपकी पिक्चर के उपर भी content आ सकता है उस वो भी इसमें आ जाएगा उसके लावा पिक्चर के इलावा जो उपर content लिखा होता है वो content भी आप इसमें count कर सकते हैं जी आज की मार्ण जो last category है that is based on creative writing जो पांचमा मार type है content writing की that is creative writing creative writing में किया होता है client आपको कहेगा कि यह मेरा topic है इस topic के उपर आपने मुझे 500 words का 700 words का 800 words का मुझे एक article लिख कर देना है यह article इसमें सिर्फ एक keyword होगा जो client रहे आपको दिया होगा है वही आपका title बन जाएगा वही आपका keyword बन जाएगा उसी की base पर आपने दो से तीन दफ़ा आपने पूरे article में से चूज कर उसे आपने लिखना होता है और इस तरह से क्या होगा कि आप उसको एक अच्छा सा creative सा एक unique सा article लिखकर दे देंगे जिसे अपनी website के उपर वो पोस्ट करेगा यहां फिर वो क्या करता है आपके लिखे ओवे articles को third parties को sell कर करके वहां से अपनी SEO के back website के लिए back links ले रहा होता है आपका इस चीज की तरफ आपने नहीं जाना कि back link क्या होते है back link कैसी लिए जाते है इसका क्या benefits से चोड़ देंगी SEO की एक term है SEO एक अलग field है अलग दुनिया है अगर आप जाना चाहें तो SEO के वीडियो आपको मेरी इ लेगिन फिलहाल आप content writing सीख रहे हैं इस लिए content writing की तरफ ही अपना ध्यान रखें तो सिरफ आप यह समझें के इस creative writing के अंदर client आपको एक topic देगा वही आपका title के अंदर आपने उसे use करना है उसी को आपने दो से तीन दफ़ा आपने पूरे article में use करना है तो आप इस तर सारी हैं लेकिन वो सारी के सारी इन ही से belong करती हैं तो जो main main थी major major थी मोने वो मैंने आपको explain कर दी है तो दोस्तों यह थी आज की वीडियो उमीद करता हूं कि आपको second lecture भी समझाया होगा happy learning थैंक यू अल्ला आफ़िज आज की इस वीडियो में प्रोफेशनल कॉंटेंट राइटिंग कोर्स के class no.3 में मैं आपको welcome कहता हूं आज की इस वीडियो में बड़ा ही की जबरदस्त हम टॉपिक कवर करने जा रहे हैं मैंने आपको पिछली वीडियो में कहा था कि मैं next वीडियो में आपको one by one जो भी कितनी काटगरी है SEO content writing या website content writing SEO क्या होती है s stand for search e stand for engine और stand for optimization SEO search engine optimization के लिहाद से आपने content को create करना होता है यह content creation जो है यह एक art है आप art समझे नहीं से जिसकी मदद से आप अपने काम को सहर अंजाम देते हैं तो SEO content writing की मदद से क्या होता है कि लोग आप से अपना जब काम करवाते हैं उसको जब अपनी website के उपर add करते हैं उसके बाद उस website की ranking में आइस्ता आइस्ता इजाफा होना शुरू होता है तो यहां पर आपने दो तीन बातें याद रखनी है कि यहां पर आपको first of all clients आपको keywords देते हैं उन keywords के उपर आपने content create करना होता है आपने keywords को खुद से search नहीं करना होता यह अपने mind में रखिएगा आपने keywords को खुद से search नहीं करना client आपको keyword प्रोवाइड करेगा उन keywords के उपर आपने सर्च करके आपने अपने पास से content writing करनी है ठीक है content writing मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि आपने उस चीज को elaborate करना होता है explain करना होता है और उसी explanation के अंदर जो clients ने आपको keywords दिये हैं उन keywords को आपने place करना होता है normally चार से पांच keyword client देता है ये एक page को rank करने के लिए एक page को rank करने के लिए इतने keywords जो है वो enough होते हैं लहादा client आपको चार से पांच keyword देगा उन keywords को आपने अपनी writing के दुरान कहीं न कहीं उनको adjust करना होता है दूसरी बात इसमें ये आती है के clients जो आपको keyword देंगे न वो keyword को आपने थोड़ा साल lengthy करना है मतलब आपने उन keywords को long tail keywords में convert करना होता है long tail keywords क्या होते हैं long tail keywords कैसे काम करते हैं ये भी मैं आपको इसी वीडियो में बताता हूँ even के मेरी इसके ओपर एक video SEO writing के course के अंदर SEO के course के अंदर पड़ी है आप वहाँ से जाके इसको देख सकते हैं लेकिन चुँके मैं आपको यहाँ पर ये सिखाने के लिए बैठा हूँ लेहाजा इसलिए मैं आपको यहीं पर सब कुछ इसी वीडियो में बताऊँगा के long tail keywords और short tail keywords कैसे होते हैं कैसे काम करते हैं थोड़ी इसी वीडियो जो है वो lengthy हो जाएगी लेकिन ये है कि आपको इसी वीडियो में सब कुछ मिल जाएगा आपको बार बार इधर से उधर उधर से इधर उन वीडियो के उपर जाने की जरुवत नहीं है ठीक हो गया अब हम move करते हैं अपने practical की तरफ के किस तरह से client हमें content देगा किस तरह से client हमें keywords देगा और उन keywords के उपर हमने लिखना कैसे है ठीक है अब मैं आपके सामने यहां पर देखीगा कुछ explain करता हूँ यह क्लाइंट ने आपको keywords दिये हैं पांच यह पांच keywords है और जिस page के लिए क्लाइंट को keyword चाहिए उसका नाम है content writing content writing का उसका page है जहां उसकी इसका जो उसका page की जो main category है that is content writing और उसमें जो उसने पहला keyword चुना है वो है content writing services for websites दूसरा है quality content writing services तीसरा है website content writers चोथा है SEO content writing companies और उसके बाद पांचवा है quality article writing यह पांच keywords के उपर client कह रहा है कि मुझे content लिख कर दें यह आपने याद रखना है client ने कुछ ना कहा हो कुछ कहा हो आपने जो paragraphs हैं आपने हर keyword के उपर एक-एक paragraph लिखना है और paragraph की जो length होती है वो एक जो ideal length है वो 122, 130, 140 words के उपर base करता है paragraph आप तो अब देखिएगा अब हमने यह keywords दी है ना client ने यह short tail है अच्छा short tail keywords क्या होते हैं short tail keywords जो होते हैं यह होते तो आपकी website के लिए जरूरी है लेकिन कोशिश आपने हमेशा यह करनी है कि आप जो भी content create करें वो long tail keywords हों long tail keywords से क्या मुराद है जैसे यहाँ पर लिखा हुए ना content writing services for websites यह keyword है इसको थोड़ा सा आपने और lengthy करना है ताके अगर client उसको search करें तो भी आपका page सामने आए अगर आ client इसको content writing services for website को search करें तो उसमें भी उसका page show हो ठीक है तो maximum maximum आपके page की search होनी चाहिए तब जाके आप एक अच्छा content create कर सकते हैं ठीक है अच्छा अब देखिए इसको मैं थोड़ा सा लेंथी करना है तो लेंथी कैसे करेंगे शुरू में आप लगा दें बेस्ट content writing services for websites यह पहला आपका keyword बच जाएगा अब दूसा keyword है quality content writing services इसको आपके आप क्या कर लें इसको शुरू में लिख ले अफॉर्डेबल अफॉर्डेबल quality content writing अब देखें क्लाइंट सर्च करता है कोई बंदा आपका आकर सर्च करता है Google में अफॉर्डेबल content writing services तो उसमें भी यह पेशो होगा अगर affordable and quality content writing services करेगा तो भी शो होगा quality content writing services करेगा तो भी शो होगा ठीक है तो यह थोड़ा सा हमने इसकी searches को बढ़ाने के लिए short tail keywords को long tail keywords के अंदर हमने इसको convert करना होता है अब तीसा keyword है मारे पास website content writers content writers की बात हो रही है तो आप इसको qualified and excellent website content writers ठीक है इसको थोड़ा सापने लेंथी कर दिया उसको फोर आता है SEO content writing services इसको थोड़ा लेंथी करना है अपने तो आप यहां पर लिख ले SEO content writing companies और लास्ट वान है quality article writing तो उसको आप कर लें services of quality article writing अब यह आपने पांच keywords आपने सब को long tail बना लिया है अब आपने क्या करना है इन keywords को आपने चूस करना है और इनको keywords के उपर आपने काम करना है और इनको आपने हर keyword के नीचे तक्रीबन तक्रीबन आपने 100 to 120 words का एक paragraph लिखना है तो बतलब यह पांच keywords है तो यह आपका तक्रीबन तक्रीबन 600 प्लस की आपका जो content है वो बन जाएगा अब स्टार्टिंग कैसे करनी है स्टार्टिंग करने के लिए आप देखिए या कैसे हमने काम करना है अब बात हमने किस पर करनी है कॉन सिर्फ अब आपने ना simple keywords तो आपने long term में convert कर लिए है अब आपने इसके लिए करना क्या है simple simple आपने जैसे आप एक नॉर्मल लै के अंदर इसको लिखते हैं नॉर्मल लै में आप इसको explain करते हैं वैसे आप इसको explain कर ले ठीक है जैसे हम कहते हैं अक्सर एक statement बोलते हैं content is king it is a statement that is generally spoken and there is no doubt that that is the major reason to attract your visitors to the site ठीक है इस तरह से आपने simple generally आपने बात करनी है और जो भी आपने content writing के उपर आपने आपके mind में जो कुछ भी है वो आप इसमें add कर सकते हैं अच्छा इसके बारे में अगर आपको मिजीद searches अगर अगर आपने करनी है तो उसके लिए आपने क्या करना है आपने जाना है गूगल पर जाके आप लिखेंगे design articles लिखके तो ये इसकी सर्च बार आ गई आप यहां पर लिखें content writing content writing लिखके आप सर्च करेंगे तो आपको design article बहुत सारी आपको यहां पर searches बता देगा बहुत सारे आपको articles शो कर देगा जिनको आप open करके यहां से idea ले सकते हैं और अच्छे से अच्छा content content यहां से निकाल सकते हैं तो content writing for website यह सारा देखे कितना इसने content writing आपको बात की हुई है इसने advantages or disadvantages को explain किया हुए इसने tips को explain किया हुए मतलब कि हर लिहाज से आपको maximum maximum level कि information आपको यहां से मिल सकती है तो आपने यहां से इनको पंधना हिए इनको प्ढ़ने के बाद लेना है और उसके बाद आपने अपना content create कर देना है उसके पलब से आपने क्या कर देना है आप इस तरह सारा content इसका हर paragraph के नीचे हर heading के how key word के अपने उसकी explanation देरेगे है एक पैरा graph आपने के रखा हुआ था अगर मैं इसको दुबारा से आपके सामें लिखने बैठ जाता तो यह वीडियो बहुत लंबा और आदे घंटे और घंटे तक यह बात चले जाती इसलिए मैंने इसको पहले से लिखके यह मारा पहला कीवर्ड था इसको अमने लॉंग टेल में कनवर्ड करके क्या अब नहीं था बेस्ट कॉंटेंट राइटिंग फॉर वेबसाइट ठीक है यह हमने काम किया था लेकिन अब इसमें थोड़ा सा हमने अट्रेक्शन एड करनी है कि शुरू में हमने न कोई हुक तरह से आपने कुछ वर्ड करने हैं जिसमें जिससे आपके उन कीवर्ड केंदर एक जान पैदा हो जाएगी तो आपने मैंने यहां पर क्या रिखा है गेट और बेस्ट कॉंटेंट राइटिंग फॉर वेबसाइट ठीक हो गया उसके बाद मारा जो सेकंड कीवर्ड था व अब आपने थोड़ा सा अट्रेक्टिव बनाना है हेडिंग के तोर पर तो आप इसे क्या करेंगे कॉंटेंट कॉंटेक्ट फॉर दी अफॉर्डेबल एंड क्वालिटी कॉंटेंट राइटिंग सर्विस ठीक हो गया उसके बाद देखे मैंने यह तीसा की वर्ड था इसक क्वालिटी कॉंटेंट राइटिंग फॉर वेबसाइट्स को मैंने यह अखा हुआ रहा हूं ताकि आपको नजर आजाए अफो डेबल एंड क्वालिटी कॉंटेंट राइटिंग सर्विस यह दूसा कीवर्ड है यह आगया इसमें क्वालिफाइड and एक्ष्पीरियंस वे यह keyword मैंने इंको bold किया है अगर आप चाहें तो आप client को दिखाने के लिए bold भी कर सकते हैं इस तरह से कि भाई मैंने इसको bold किया हुआ है आप इसको देख सकते हैं मैंने keywords को कहां कहां पर place किया है अच्छा यहां पर कुछ लोग पूछते हैं कि क्या keyword को हम starting में adjust करें end में करें मिड में करें तो ऐसा जो है ना कोई hard and fast टूल नहीं है जस्ट आपने keywords को place करना है आपने adjust करना होता है इसका मतलब यह नहीं है content writing SEO content writing इस तरह से हम करते हैं तो यह उमीद करता हूं कि आपको content writing का जो procedure है यह आपको समझ आया होगा अच्छा यहां पर कुछ लोग जब कोर्स हमने शुरू करना था तो को ने कहा था कि हमना हमें आप कोई ळी आक टास्क भी दिया करेंगे कि इस तरह मैं तरह कोई समझ नहीं आएगी हमें यह जब तक हमताव तास्क नहीं कोई कुछ समझ नहीं आ सकती, तो उसके लिए मैं आपको ये कह रहा हूँ, कि आपने क्या करना है, इनी जो मैंने 5 keywords आपके सामें रखे से, उन 5 keywords के उपर आपने content create करना है, ठीक है अब यहां पर मैं आपके सामने इसको show भी कर देता हूँ कि वो 5 keywords कौन से हैं, उन 5 keywords के उपर आपने अपने अपना content create करना है, और create करके आपने मुझे whatsapp कर दे, next time क्या होगा, कि हम क्या करेंगे अपना एक blog create करेंगे, और हर बंदा अपना एक blog create करेंगा और वहाँ पर अपना इस content को paste करते जाएंगे, जो भी content आपने लिखा होगा वो आपने अपने blog पर add करते जाना है, इसका benefit क्या होगा, कि in future आपके पास आपका blog होगा, कल को कोई client कहता है कि मुझे आपने future में past कोई client आपको कहता है कि past में आपने कोई काम किया हुआ है कोई आपका work experience है content writing का तो वो बताएं तो वो सिरफ simply आपने अपना जो blog का जो आपका URL है, जो आपका blog का address है वो आपने client को send कर देना है वो उसके ओपर जाके सारे article जो आपके वहाँ पर published हैं, वो सारे के सारे वहाँ से पढ़ सकता है, तो इससे क्या benefit होगा, कि आपका एक blog भी बन जाएगा, और आपके अंदर content writing की एक skill भी पैदा हो जाएगी, और आपके अंदर एक confidence भी पैदा हो जाएगा, कि यार मैं content writing कर सकता हूँ, कोई मुश्किल नहीं है, थोड़ा सार ये tricky काम होता है, अगर आपको ये tricks बेस्ट आफ लग, अल्लाह अफ़िज अभी आपके अपका नहीं हो आपका होस्त मुहमाद याकूब और आप देख रहे हैं, यूट्यूब चैनल दोस्तों, आज की professional content writing कोर्स के class number 4 में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ, आज की इस वीडियो में मैं इंशाला आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से blog writing कर सकते हैं तो आज की वीडियो का topic है what is blog writing, content writing की field के अंदर जो हमने 5 major categories select की हुई है, उन में से second category का नाम है blog writing, इससे पहले हमने कल discuss किया था, SEO writing या website content writing, तो आज हम बात करने जा रहे हैं, blog writing blog writing को करने से पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आप लोगों ने साथ साथ practice भी करनी है साथ साथ आपने काम भी करना है ताकि आपको course की, करने का course सेखने का आपको फाइदा भी हो, तो सुनी सुना ही बातें तो already तकरीबन हर चैनल के अपर available हैं, हर जगा पर आपको मिल जाएंगी, लिखी हुई आपको बहुत सारी मिल जाएंगी, लेकिन आपने अगर अपने हाथ से notes बनाए होंगे न, तो यकीन करें आपको इतना benefit होगा, पूरी लाइफ में आपको वो सारी चीज़ें कभी भी भी आपको भूलेंगी नहीं, तो अपने short short साथ साथ आप notes में आते जाएं इन्शाला इसकी मदद से क्या होगा कि आप कल को एक अच्छे content writer बनके, अपनी future career की तरफ आप गामजन होंगे तो बात करते हैं content writing में second topic की that is blog writing blog writing, blog basically होता क्या है देखें, blog एक जमाना था जब पराने दोर के अंदर ना, लोग diaries लिखा करते थे लोग अपनी एक diary बनाते थे जिसमें वो दिन भर के काम जो भी उनकी खौइशात हैं जो भी उनकी ambitions हैं, जो भी उनकी hobbies हैं वो सारे के सारे वहां पर लिखा करते थे कि मैंने आज ये किया, मैंने आज ये किया या कोई भी उनकी life की achievement थी कोई भी उनका ऐसा काम था तो वो वहां पर show किया करते थे diaries के अंदर आज कल चुकि आपको पता है कि paper working बहुत काम हो चुकी है तो लोग अब ये काम electronically करते हैं electronically काम करने के लिए different platforms को इस्तमाल करते हैं अगर आपके पास investment नहीं है आपने कोई blog फोरी तो पर आप start नहीं कर सकते हैं तो free में भी आप blog बना सकते हो bloggers के उपर उसके लावा wordpress के उपर आप जाके अपना blog create कर सकते हैं तो मैं इस video में इस lecture में मैं आपको एक link भी दूँगा जिससे आप जाके समझ जाएंगे किस तरह से blog बनता है अच्छा अब blog create करने के बाद जो main काम है हमारा वो है blog के ओपर content को create करना अब वो content क्या होगा वो content कैसे आएगा वो content कैसे लिखना है ये बहुत से लोगं को problem होती है कि यार हमारी field जो है वो ये वाली है लेकिन मैं अब समझ नहीं आ रही कि इसके उपर blog start करूं तो कैसे करूं ठीक है पिछली video मैंने आपको बताया था कि आपने एक अपनी biography लिखनी है जो भी आपने आपकी जो भी history है जो भी आपकी biography है के शुरू से लिए के end तक आप का नाम क्या है आपकी date of birth वगरा इस तरह जैसे एक आम बंदा अपने myself एक ऐसे लिखता है वैसे आपने एक blog बनाना है और वैसे आपने जैसे एक बंदा अपना myself के उपर मजबून लिखता है वैसे आपने अपना myself के उपर मजबून create करना है और वो ही जो मजबून आपे लिखा होगा वो ही आपके blog की पहली post होगी ठीक है उसमें आपकी आप अपने आपको introduce करवा रहे है लोगों को ताके वो बंदे जो आपकी website को आके विजिट करेंगे पढ़ेंगे वो सब लोग जान सकें कि ये blog लिखने वाला बंदा कितना credible है मजीर time waste किये बगया directly मैं अपने topic पी आता हूँ कि blog को basically blog का मतलब क्या है तो blog मैंने बताया कि diaries की तरहां से जैसे लोग पहले diary लिखा करते थे वैसे अब लोग blogs बनाते हैं तो blog जब आपका बन जाता है तो फिर वहाँ पर आपने अपना content share करना होता है मैं आपको most best of the best आपको ये बताऊंगा कि blog आपका जो होगा वह आपका ऐसा होना चाहिए कि जो आपकी expertise को आपके experience को show करता हो आपने कोई practical work किया हुआ है आप किसी काम में expert हैं तो आप उस काम से relevant वह blog बनाएं आपको बहुत जबरदस बहुत अच्छी traffic आपको मिलेगी मिसा के तोर पर एक person है वो कहता है जी कि मुझे teaching मैं करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि जिस subject के अंदर मैं teaching करता हूँ उसी subject को मैं लेकर अपना blog create करूँ तो भई कर सकते हो आप आप अच्छा खासा traffic generate कर सकते हैं अपने blog के उपर अगर आपने एक अच्छा content create किया हुआ है ठीक है अब blog को लिखने के लिए आपको कौन कौन से steps को follow करना पड़ेगा सबसे पहले तो आपने समझना है कि आपकी audience कौन सी है किस के लिए आप blog create कर रहे हैं क्या वो school going students है क्या वो university going students है क्या वो professionals है या वो किसी भी field से वो belong करते हो तो सबसे पहले आपने उनको judge करना है कि वो audience आपकी कौन सी है second topic का जो बन जाता है that is कि आपने अपनी जो भी आप काम करने जा रहे हैं ना उसका आपने एक अच्छा सा title बनाना है अब लोग title में बहुत हैं कि title हम कैसे बनाएंगे title में कैसे काम होगा देखे client ने अकसर आपको title बना के दिया होता है अगर client title आपको नहीं बना के देता तो keyword आपको जरूर देगा अब उस keyword के उपर उस keyword के उपर अब आपने searching शुरू कर देनी हैं और आपने उसके बारे में simple जैसे एक normal routine में आप लिखते हैं वैसे आप लिखना शुरू कर देंगे SEO content writing और blog writing में यह फरक होता है कि SEO content writing में जैसे मैंने कल बताया था आपको कि 4 से 5 keywords client आपको देता है और उन ही keywords के उपर आपने content writing करना होती है blog writing में client आपको एक topic देदेगा एक title बनाकर देदेगा एक keyword देदेगा उसके उपर आपने 800 words का 1000 words का 1500 words का आप एक article जो client आपने जो client ने आपको दिया हुआ है उसके उपर आपने लिख देना है अच्छा इसमें यह भी होता है कि जब आप काम करते हैं तो कहते हैं या कितने words होने चाहिए कितने words बहतर है तो बहतर यह है कि जितने ज्यादा words आपके blog के होंगे उतना ज्यादा वो google friendly होगा और उतनी जल्दी वो google की ranking में आएगा और top pages के उपर rank होना शुरू हो जाएगा तो लहादा topic आपने बड़ी दिहान से चूज करना है, और trip आपने बड़ी दियान से देना है देन आपने started करनी है हमेशा introduction से अब introduction लिखते हुए आपने देखना है कि आar ंट्रॉडक्शन लिखते हुए आपने जब बात करनी है, तो कोशिश करनी है आपने starting कि बड़ी भी जबदस्ति करनी है ऐसी स्टेटमेंट आपने स्टार्टिंग में एड करनी है स्टार्टिंग में आपके इंट्रोडक्शन की ऐसी होनी चाहिए कि आप जब आर्टिकल लिखें तो आपने जो पहली स्टेटमेंट है वह आपके विजिटर्स की अटेंशन को ग्रैब करने वारी हो कहते हैं कि कॉं काम्याब हो गए तो समझ़ लें कि आपका आर्टीकल पूरा पढ़ा जाएगा और आपके आर्टीकल को बहुत ज्यादा क्लिक्स, बहुत ज्यादाelo इंप्रेशसें पहुत ज्याद ऐदा सर्च ये आपको गोगल से मिलें then number four पे आता है organize your content कुछ लोगों के पास information होती तो बहुत है लेकिन वो लोग न organize नहीं कर पाते हैं जैसे आप मिसाल के दोबर बात कर लें blog writing blog writing की ही हम बात करते हैं तो blog writing के बारे में मैं भी कुछ जानता हूँ आप भी कुछ जानते हैं कुछ आपने सुल रखा है तो जो आपने information अपने mind में आपके पास है उसको थोड़ा सा organize कर लें के पहले मैंने ये बात करनी है फिर मैं ये बात करूँगा फिर मैं ये बात करूँगा फिर ये फिर ये और फिर then मैं इसको finally conclude कर दूँगा इस तरह कि अगर आपने पास एक outline create कर लेंगे तो आपके लिए उस blog writing के उपर काम करना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा जब आपने ये outline कर ली देन आपने outline को follow करना है और अपना blog आपने create कर देना है और देन आपने कभी कभी भी कभी ये याद रखिएगा कि जो चटा step है वो है आपने कभी भी कोई भी काम कोई भी writing का काम हो तो आपने proof read किये बगएर और उसमें जो भी mistakes आ रही है उन mistakes को आपने remove किये बगएर कभी भी नहीं छोड़ना कैसे बनता है देखे मैं आपके सामने एक छोटी सी example आपको देता हूँ जिस्ट एक दो मिनट के इंदर आपको बतायता हूँ क्योंकि सारा time जो मैं इसके उपर लगाँगा नहीं ये client में topic दिया list of top 20 best digital marketing agencies in USA America में USA की जो top 20 की जो agencies हैं वो कौन सी है अच्छा client आप उन्हों बहुत का जिसरफ topic देख के अगा इस पर काम कर दें अगर तो ऐसा हो जाए तो बड़ा easy होता है आपने simple आपने इसको copy करने है copy करने के बाद आपने google में जा कि आपने इसको paste कर देने और then आप जब search करेंगे तो आपके सामने इतनी सारी है कि top 100 companies आपके सामने आ चुकी है top 20 top 30 इस तरह की companies आपके सामने आ चुकी है आपने simple करना किया है आपने इन में से किसी को कई एक link open करना है और उसके ओपर आपने देखना है बहुत सारी company यहां पर होंगी आपने उन में से one by one हर एक को explain करना शुरू कर देना है ठीक है हर एक को आपने इस तरह से explain करना है जिससे क्या होगा कि आपका article जो आपका complete हो जाएगा हर एक जो जो आपकी industry है हर एक category के उपर अगर हर एक एजनसी के उपर अगर आप 100 to 120 words करते हैं तो अगर आपकी 20 और organization है 20 को 100 से multiply कर ले तो यह आपका 2000 प्लस में जाके आपका यह content complete होगा और यह बहुत जबर्दस ब्लॉग बन जाएगा आपका lifetime इसके उपर आपको एक अच्छी search आपको मिल सकती है ठीक है इस तरह से मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि मैं रिसेंड़ी एक ब्लॉग पर काम किया था तो वह भी आपको मैं दिखाता हूँ ताके आपको थोड़ा idea हो जाए कि वाके ही जो बाती मैं इसके बारे में search का रहे ना तो आपने उससे question पूछना है कि भाई क्या तुम वाके ही search कर रहे हो are you in the search of such agencies that can boost the traffic of your website then you are at the right place के अगर भाई आप ऐसा search ऐसा कर रहे हो आप ऐसी company सेर्च कर रहे हो जैसे जैंसी को search कर रहे हो जो आपकी website की ranking को increase कर सकता है तो आप right place पर हो मै मैंने यहां पर 20 website जो है वो रखी हुई है आपको बड़ा अच्छा benefit होगा यह करकर मैंने सिर्फ एक इसका लिखा है introduction then मैं उसके बाद स्टार्ट कर दिया पहली company को लिख दिया second third fourth fifth इस तरह करते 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 मैंने तकरीबन यह 20 agencies के ओपर काम किया है और end मैंने final thoughts भी दे दी है कि में दर conclusion दे दी है कि I have mentioned the top 20 companies providing their services in US and you can get to any one of them to get your business at the next level you can know more about them by following their official websites अचा इनी सबके पीछे ना एक link लगा हुए है देखें यह आपको link नजर आ रहा है हर website के back के उपर आपको एक link मिलेगा उस link के उपर अगर आप जाएंगे तो आपने वहां से जाकिन की information लेनी है कि यह लोग क्या काम कर रहे हैं about section से आपको information मिल जाएगी या आप about section के इ लावा भी अगर आप इनकी services में जाते हैं तो वहां से भी आपको information मिल जाएगी कि यह कौन कौन से services को perform करते हैं ठीक है दोस्तों तो इस तरह से आपने कोई भी blog simple आपको इसमें सर्फ एक आपको keyword दिया होगा यहां title बना के दिया होगा उसी keyword के उपर उसी title के उपर आपन अपनी creative writing की skills को आपने इस्तमाल करते हुए आपने blog को create कर देना होता है तो यह उमीद करता हूँ कि आपको यह आज की वीडियो भी पसंद आई होगी के blog कैसे बनता है blog किस तरह से बनाते हैं हमेशा ही की तरह अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share कर दें maximum maximum share करें ताके maximum लोगों तक मैसेज मारा पहुंच जाए और वो लोग भी learning करके कल को earning की दिरॉफ मूव कर सके मिलते हैं एक और वीडियो के साथ अल्लाहाफिज आज की इस प्रोफेशनल कॉंटेंट राइटिंग के कोर्स की लेक्चर नमबर फाइव में आपको खुशामदीद कहता हूँ आज की इस वीडियो में हमने जो टॉपिक डिसकस करना है डैट इस सोचल मीडिया राइटिंग जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि सर्च इंजन्स गूगल याहू बिंग इनके बाद सोचल मीडिया एक ऐसी प्लेस या ऐसा प्लैट्फॉर्म बन चुका है जहां पर सबसे ज्यादा बिजनेस की सर्चीज होती हैं या आम सर्चीज की जाती हैं तो उन प्लैट्फॉर्म के उपर रह कर किस तरह से एक कॉंटेंट राइटर ने राइटिंग करनी है उस चीज को यहां पर सिखाया जाएगा तो आज की क्लास में वो तवाम प्रोब्लम जो सोचल मीडिया की उपर आपको राइट करते हुए आपको फेस करना पड़ती हैं उन सब का सुलूशन हम आ अच्छे कॉंटेंट राइटर बन सकते हैं तो वो कॉंटेंट कैसे लिखा जाता है वो कॉंटेंट कितनी तरह का होता है और हम एक अपने बिजनस के लिए अपने पेज के लिए कॉंटेंट को प्लैन किस तरह से कर सकते हैं प्लैनिंग का पार्ट भी इसमें शामिल होगा की वीडियो में तो ब्राइकर हम इसको जरूर जरूर मुकमल देखिए गा ताकि आपको मैक्सिमम नौलिज आसिल हो सके तो सोशल मीडिया के बारे में ये बातें की जाती है कि सोशल मीडिया एक बहुत बड़ा प्लैटफार्म है जिसके जिए से बिजनस इस अपने आपको अ सबसे बड़ा सर्च इंजर है सोशल मीडिया में तो फेस्बुक को डिसकस करते हैं फेस्बुक आपको तीन तरह की ऑप्शन्स देता है कि आप अपने कॉंटेंट को पोस्ट कर सके इंदी शेप ओफ लिंक्स इंदी शेप आफ पोस्ट और इंदी शेप ओफ इमिजिस विडियो भी आप इसमें एड़ कर सकते हैं तो आप अपना कॉंटेंट अगर शेयर करना चाते हैं जस्ट आपने कोई आर्टिकल लिखा है तो वो पूरा का पूरा आर्टिकल आप वहां पर पोस्ट कर सकते हैं या आपने वो आर्टिकल अपनी वेबसाइट पर पोस्ट कि या हुआ आर्टिकल आपने शेयर कर देना है फेस्बुक पेज के ओपर तो वह जो भी आपके आर्टिकल पर पिक्चर लगी हुई है उस पिक्चर को आटमेटिकली उठा लेगा दो तीन लाइन जो होंगी वह उसको शोग करेगा जैसा कि अब आपके सामने स्क्रीन पर भी श स्टेटमेंट्स हैं और बाकी अगर आपने इसको पूरा पढ़ना है तो जैसे ही आप इस पिक्चर पर क्लिक करेंगे या लिंक पर क्लिक करेंगे तो यह आपको री डायरेक्ट कर देगा उस वेबसाइट पर अच्छा बासकात आप लोग ना कहीं कहीं पर जॉब के लिए हाइर होते हैं कहीं आप जॉब पॉइंट होते हैं तो आप ने अपने इस कै्रियर के अंदर उस जॉब डुॉडियूरेशन के दुराण क्लाइंट्स आपगए था हैं हमने आपको यह काम दे दिया हैं हमारे पास साथ 8 पेजी वे इन 7 8 पेजी वे इने ison kanad Be Рाइटिंग क इसको भी मैंज करना होता है website के लिए आपने एक article लिख लिए जो के आप SEO content writing भी कर सकते हैं आप blog राइटिंग भी कर सकते हैं आप creative writing भी कर सकते हैं उस website के लिए उस website के लिए आप ने इन तीनो categories में से आपने कोई category आपने वहां पर आपने काम किया और उस website का जो link होगा उसको आपने share कर देना है अपने social media के उस page के उपर ठीक है इस तरह से क्या benefit होगा कि उनकी जो website है वो भी चलना शुरू होजेगी और जो आपका जो page है उनका social media का वो page भी run होना शुरू हो जाएगा तो आपको double double minute करने की जोरत नहीं है ठीक है मैंने पहले ही आपको बताया है कि facebook पर काम करना है अगर आपने तो इस purpose के लिए आपको social media पर काम करने की tricks आपको आने चाहिए ट्रिक्स क्या है कि आपको जारी बाद जिस client ने आपको कहा कि facebook के उपर काम करें facebook का मेरा page है उसको आप run करें तो उसका कोई ना कोई ब्लॉग होगा कोई ना कोई उसकी वेबसाइट होगी तो आपने अपना SEO वाला काम अपना राइटिंग वाला काम कॉंटेंट राइटिंग वाला काम आपने उसकी वेबसाइट उसके ब्लॉग के लिए करना है और वहां से आपने उनको शेयर करते रहना है उनके pages के उपर तो इसका benefit क्या होगा कि उनके pages की जो traffic है वो भी बढ़ जाएगी और उसके लावा साथ साथ उनका जो facebook page है वो भी manage होता रहेगा तो इसके लिए special किसम की instructions की कोई सुखत नहीं है थोड़ा सा आपको जो है वो tricky होके सोचना पड़ेगा तो आप easy लिए काम कर देंगे अब बात करते हैं Twitter की Twitter में क्या होता है कि Twitter में आपने first of all तो आपने यह ज्यान रखना है कि Twitter में जो भी आपने discussion करनी होती है वो 140 characters 140 characters के अंदर अदर करनी होती है यहां पर लबे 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 आर्टीकल आप नहीं लिख सकते जैसे कि Facebook पे उपर अगर आप चाहें तो दो दो तीन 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 रजार वर्ट का आर्टीकल भी आप copy paste कर सकते हैं Facebook कभी भी आपको मना नहीं करेगा लेकिन अगर आप यहां पर कोई content ऐसा डालते हैं तो वो automatically उसको shot करके 140 characters तक ले आएगा तो आपने यहां पर to the point हो के बात करनी होती है specifically आपने बात करनी होती है और यहां पर अगर आपने अपनी उस searches को बढ़ाना है आपने अपनी searches को Twitter पर बढ़ाना है तो आपने relevant hashtags यूज़ करने है हम कहते हैं कि Twitter जो है यह game है hashtag का Twitter is the game of hashtag यहां पर जितने ज्यादा अपनी industry से relevant आप hashtag यूज़ करेंगे और जितने relevant most relevant आप hashtag यूज़ करेंगे उतनी ज्यादा searches आपको मिलेंगी उतनी ज्यादा searches में आप शो होंगे और उतना ज्यादा आपका वो content आपका वो page आपका वो brand आपका वो business आपका वो नाम वाइरल होगा ठीक हो गया इसकर आप इंस्टाग्राम है इंस्टाग्राम के ओपर भी hashtag भूबुत ज्यादा इस्तमाय होते हैं जितने ज़्यादा अपने hashtag वहां पर use किये होंगे जितने ज्यादा अपनी industry से relevant अपने राइटिंग से relevant आपने हैस्टेग वहाँ पर यूजकी है अतना ज्यादा आपको वहां पर exploring मिलेगा उतना ज्यादा आपको searches वहां से मिलेंगे थीक है मजीध अब मैं आपके साथ वो शेर करने जा रहा हूँ जो मैंने आपके शुरूर में पताया था कि मैं आपके साथ एक गाइड शेयर करूंगा पूरी जिस गाइड को फालू करते हुए आप किसी भी पेज का किसी भी वेबसाइट का किसी भी ब्रैंड का सोशल मीडिया का जो स्टाइल है उसे आप अरेंज करके उसके मताबिक आप चल सकते हैं तो यह एक आपके सामने सोशल मीडिया स्टाइल गाइड के नाम से मैंने इसको यहां पर शो किया हुए थोड़ा मैं जोन करता हूं ताकि आपको इजिली नजर आ जाए तो यहां पर आप अपना लोगो लगा लेंगे ठीक है उसके बाद आपका आजएगा सोशल मीडिया स्ट हमारी कमपनी सोशल मीडिया पर इस वज़ा से है जो भी आपकी वजवात हैं वो आपने इन फिरिंदी ब्लैंक्स के अंदर लिख देनी है तो आपका वो सोशल मीडिया के उपर आने का जो मिशन स्टेट्मेंट है जो गोल है मकसद है वो आपका वाजिया हो जाएगा देन के बारी आती है सोशल मीडिया ओडियंस समरी अब आपने अपने सोशल मीडिया की ओडियंस के बारे में भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि सोशल मीडिया को इस्तवाल करने वाले हजारों किसम के लोग हैं बचे भी हैं बुड़े भी हैं जवान भी हैं और एजिड to reach कहां तक किन लोगों को आप target कर रहे हैं क्या वो male है क्या वो female है क्या वो young है school going Children है college going still children है university going students है यह चीजे आपने यहां पर search करनी है this doesn't need to be as depth as full user persona but a full outline of your target audience may be beneficial मतलब कि जो भी आपकी information maximum maximum आपकी target audience है उसको आपने यहां पर लिखना है कि उनकी age क्या होगी वह उनका gender क्या होगा क्या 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 उनके likes हैं क्या dislikes हैं यह सारी चीज़ें हैं जितनी ज्यादा maximum आप हो सकते हैं आप यहां पर लिखके उनकी summary बना लेंगे then आपकी आती है brand voice describe your company's brand voice on social media social media के उपर आपके company का brand voice क्या होगा आप इसके बारे में आपने करना गया है if our company were a person अगर company जो है वो एक person है तो what would it be sound like on social media बसल्द जैसे के मैं company मैं काम कर रहा हूंग तो मैं my solution के तो पर काम कर रहा हूं तो my solution एक single person company है यहां पर group of companies नहीं है single company है तो इस single company का social media को इस्तमाल करने का मकसद क्या है यह चीज़ आपने यहां पर बतानी है then brand standard do you have specific spelling or ways of wording of your brand name जैसे मिजाग के तो पर मेरा लिखा होता है m y solutions तो कुछ लोग कहते है my solution कुछ कहते है m y solutions तो basically m y का मतलब क्या है m stand for mohammed y stand for yaqub to mohammed yaqub solutions तो यह इसका overall standard है कि यह brand का जो नाम है वो उसके पीछे कहानी क्या है यह भी आपको पता होनी चाहिए उसके बाद आपने standards कुछ brands होते हैं वो एक ही standard को follow कर रहे होते हैं तो यह brand standard भी आपने रखना है कि हम यह brand के का यह हम यह spelling यूज करेंगे हम यह comma punctuation mark grammar वेरा का बड़ा ख्यार रखना पड़ता है writing के दुरान यह तो आपको पता ही है अगर आप content writer है तो आपने अपनी writing में प्लेजर ग्रामेटिकल mistakes आपने नहीं करनी होती तो ग्रामेटिकल mistakes को remove करने के लिए grammarly का software है वो आप use करें तो maximum maximum information आपको मिल जाती है then इसके बारे बाद में बारी आती है graphic requirement ग्राफिक रिक्वार्मेंट देखी कि अगर हम social media writers है ना तो writers का काम graphics का का काम को maintain नहीं करना होता graphics जो है वो company वाले हमें खुद provide करेंगे जहांपे हम job कर रहे हैं जो हमारा client है वो graphics, videos, pictures गयरा हमें खुद provide करेगा हमने just लिखना है हमारा काम just लिखने का है तो just हमने लिखना है और लिखने के बाद क्या होगा वो हम चाहें picture के उपर लिखने के लिए content देदें चाहें हम उस page उस picture से उपर जो content section है वहां पर लिखने के लिए हम उनको content देदें तो यह कोई matter नहीं करता picture से हमारा कोई link नहीं है हमारा link सिरफ और सिरफ उस चीज़ के साथ है कि हमने उनको एक अच्छा content create करके देना है जो के और ज्यादा से ज्यादा traffic को generate करे या उनकी website के उपर या उनके social media pages के उपर ठीक है तो उमीद करता हूँ कि ये आपको guide समझ आ गई होगी कि हमने ये काम क्या है ये कैसे करना है तो ये थी आज की video उमीद करता हूँ कि social media writing भी आपको समझ आ गई होगी हमेशा ही की तरह video को like कर दें comment करके अपनी राइकाई जहार जरूर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला आफिज अर्विल्लाहिमने शेटवान रुर्वाजीम बिसमिल्लाहिरु रुर्वाहमन रुर्वाहिम असलाम अलेकम दोस्तों मैं हूँ आपका होस्ट मुहमद याकूब और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल दोस्तों professional content writing course के lecture number 6 में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ आज की इस वीडियो में हमने बात करनी है sales and ads copywriting के उपर या आप इसको ads and sales copywriting कर ले मतलब आज की वीडियो जो है वो मारी base करती है कि अगर आपने किसी ऐसी organization के लिए काम करना है जो के promotional content पर काम करती है मिसा के तोर पर कोई जैसे एक कोई भी चीज कोई भी organization अपना page ला रही है facebook का और उसके जरीए से उसने अपनी sales को generate करना है social media के जरीए से उसने sales को generate करना है सोचल मीडिया के जरीए से गूगल एड्स के जरीए से और भी जहां जहां पर भी आपको एडवर्टाइजमेंट के लिए कॉंटेंट लिखने की जरूवत पड़ती है उन तमाम प्लैटफॉर्म के उपर हम इसको यूज करेंगे ठीक है तो आज की जो वीडियो है यह बेस कर बाते हैं जो कि आपने फोकस करनी है जिनकी जिनका आपने ख्यार रखना है अगर आप एड्स यहां से रिलेटिड आप कॉंटेंट राइटिंग करना चाह रहे हैं तो सबसे पहले आपने क्या करना है पहला पॉइंट है शो व्योल्स हाव यू विल सॉल्व देर प्रॉब अटेंशन गेन करें अटेंशन गेन करने के लिए सबसे पहले आपने उनकी प्रॉब्लम का सिलूशन उनको बताना होता है जैसे मसागत दोपर आपको सामने एक पिक्चर भी शो हो रही है यहां पर चार डिफ्रेंट किसम के एड्स लगे हुए हैं और इसमें आपने याद सर्चे उसको मिले और ज्यादा से ज्यादा कनवर्जियन आपके पेज के उपर आ सके तो अभी आपके सामने यह चार तरह के डिफ्रेंट डिफ्रेंट एड्स लगे हुए हैं जिसमें बुक को सेल करने के पॉइंट आफ यू से एड्स बने हुए हैं तो देखें फर्स वा कि बॉइंट एंड सेल यूजड बुक्स देखें यह चार तरह के एड और चारों के अंदर उसने एक एक कीवर्ड को प्लेस किया हुए है जो कीवर्ड है सेल बुक अब जो बंदा बुक को सैलिंग करने के हवाले से सर्चिंग कर रहा है उसके सामने यह चारों एड्स आना करना होता है ताकि आपको शेल ज्यादा से ज्यादा जिन्रेटो और ज्ञादा से लोग आपकी वेब साइट पर जवॉख वह आपकी , जोओं आपकी कर्दों में इसाफ़े का भाइस बन सके तो इमोचिनल ट्रिग करने हैं लाइक फियर एंगर इस तरह की जो स्टेटमेंट्स हैं वो आपने एड करनी है जैसे अभी आपके सामने एक और पिक्चर नदर आ रही होगी आपको इसमें भी देखें यहां पर इन्होंने इमोशन गारा शो किये हुए है यहां पर फर्स्ट वान पर लिखा हुए है यह एन इस प्लैन उसके बाद नीचे वाली भी देखें ऐसे लिखा हुए है जस्ट रिजल्ट्स उसके बाद दुबारा फिर प्राइवेट पर्सनल ट्रेनिंग गया रहा तो मतलब यह देखें इसने इमोशन को शो किया हुए है और उसने बताया हुए है कि हम आपको पर्सनल ट् आपने लोगों को यह बावर्र करुवाना है यह उनको यकीन दिलवाना है कि हम आपके बेनीफिट्स पर फोकस कर रहे हैं हम फीचर पर फोकस नहीं कर रहे हैं उसको आपने यह नहीं पताना कि हमारे पास यह फीचर है हमारे पास यह बैनिफिट है हमारे पास यह बैनिफिट है उसके पास नहीं है हमारी कंपनी के पास है आपने उसके बैनिफिट पर फोकस करना है वो फीचर फिस्वय स्वय नहीं है ठीक है जैसे एक मिसाल के तुरुपर आपके सामें एक और पिक्चर दजर आ रही होगी आपको यहां पर फिर इसने दुबारा से लिखा हुआ है देखें ऊपर टाइटल लिखा हुआ है ब्लू कलर में नीचे ग्रीन कलर में उसका जो है वो यूरल है और उसके नीचे जो description लिखी हुए है उसमें देखे starting कहा से हो रही है save 5% when you sign up ये क्या हो गया ये आपने benefits बताए है उसके बार नीचे फिर देखें लिखा हुए save big with vpi मतलब कि हर एक के अंदर आपने जो description लिखनी है add की वो आपने इस तरहां से लिखनी है कि आपका वो जो caption है जो आप लिख रहे हैं वो focus करता हो benefits के उपर क्योंकि लोग आजकाल ना जो अपने पास pocket से जा रहा है ना उस पर focus कम करते हैं और benefits के उपर focus ज्यादा करते हैं तो अगर आप benefits के उपर focus करवाना चाहते हैं तो आपको अपनी description के अंदर एड के description के अंदर आपको ये चीज़ें शो करना पड़ेंगी अब ये वाला एड चाहे आप Facebook के लिए बना रहे हैं चाहे ये आप Twitter के लिए बना रहे हैं चाहे आप किसी भी platform के लिए बना रहे हैं उन सब में यही वाले steps अगर आप follow करेंगे तो इंशाला आप एक अच्छा ads, copywriting material content लिख सकते हैं नमबर 4 पर आता है कि आपने लोगों को मजीद बताना है कि time कम रह गया है हमारे पास सिर्फ 4 गंटे है हमारे पास सिर्फ 1 गंटा है या हम यह कह सकते है early bird discount मिलेगा जो पहले सो लोग होंगे उनको discount मिलेगा लोगों को अपने pinch करना है कि यार इस ची आएगा एक अच्छी यह यह चीजें शो करके आपको फोरी तोर पर conversion आना शुरू हो जाएगी क्योंकि लोगों को पता हुआ कि यार discount मिल रहा है 5% और अगले ही एक घंटे के बाद यह discount की offer खत्म हो जाएगी तो लोग फोरी तोर पर उसके लिए collection करना शुरू कर देंगे ठीक है तो यह इस तरह के overall जो है वो तीन चार पॉइंट्स हैं जो कि मैंने आपको बताए हैं अगर आप इनको follow करते हैं तो इन्शाला इन्शाला आएप एक अच्छा content create कर सकते हैं अभी मैं आपको एक voice notes सुनाता हूँ हमारे एक बड़े ही माशाला से होनी हार हमारे एक दोस्त है SEO expert है माशाला से अपना SEO का setup भी चला रहे हैं तो उनका मैं आप अभी आपके सामने एक voice note share करता हूँ उन्होंने क्या कहा उन्होंने इसके बारे में क्या कहा है मैंने उसे request की थी कि आप माशाला से market में in है आपको ज्यादा इस बारे में idea है तो आप बता देएं क कि हम किस तरह से add का सकते हैं तो अभी उनका हम voice note सुनते हैं उसके बाद हम इस वीडियो को इक्तिताम करेंगे असलाम लेकुम सर एड के लिए जो description लिखनी होती है न वो एक से दो line एक से दो sentences में लिखना होती है so उसमें यह के call to action हो थोड़ा description हो जो user को समझने में असानी होगी यह ads especially है किस चीज़ के लिए for example अगर आप living room furniture बेच रहे हैं तो आप यह लिख सकते हैं here at furniture in fashion we have a wide range of living room furniture at available at affordable price and so what you are waiting for click now to buy a living room furniture and save up to 50% so इस तरह थोड़ी सी description हो उसमें और उसमें offer भी हो call to action हो और आपके brand के बारे में हो और specific product के बारे में भी हो जो आप बेचना चाहरे हैं thank you तो दोस्तों आपने उनका वाइस नोट सुना मिस्टर अबदुला का आपने वाइस नोट सुना है यह वाइस नोट ने रिक्वेस्ट करके उनसे get किया है और उन्होंने बड़ी अच्छी explanation दी है उमीद करता हूं कि आपको एक theoretical point of view से भी मैंने guide कर दिया है और आपको एक expert जो के currently market में इन है उनका भी मैंने point of view आपको सुना दिया है और उमीद करता हूं कि यह वीडियो भी आपको पसंद आई होगी हमेशा ही की तरह हमारी वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों के साथ share कर दें मिलते हैं अगली वीडियो के लिए तब तक के लिए अल्ला आफिज आख़ुब लाहिमिन श्याइटवान रुजीम बिसमिल्ला रुछम्र रुछीम असलाम लेक्म दोस्तों मैं हूँ आपका होस्त मुहमद याकूब और आप देख रहे हैं my solutions यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की professional content writing course के lecture no.7 में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ आज की इस वीडियो में हमने बात करनी है के creative writing कैसे करते है creative writing नाम से ही जाहिर है कि आपने mind से create करके आपने उसको लिखना है देखें creative writing करना इतना मुश्किल नहीं है सिर्फ इसमें थोड़ी सी आपकी तवज्ज़ चाही होती है कि आपने उसके बारे में चीज़ के बारे में सोचना है और उसके बाद आपने create करके अपने mind से आपने उस चीज़ को लिख देना होता है बातकाद ऐसे होता है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती हैं जिनके बारे में डाटा आपके बारे में सर्च किया जायाए ना आपके पास कोई Information है ना इंटरनेट के अपर कोई इतना खास Material पड़ा हूआ है तो उसके बावजूद आपकी इस तरहां से उस content writing को अंदर creative writing कर सकते हैं ये चीजें हमने इन्शाला आज की इस वीडियो में हमने cover करनी है और इन्शाला जैसे last time मैंने एक expert का opinion आपके साथ share किया था आज इस वीडियो में भी मैं expert का opinion share करूँगा ताके आप के लिए एक बेहतर से बेहतरीन चीज़ को produce किया जा सके देखे हर बंदा जो है ना उसके पास knowledge है मेरे पास knowledge है तो मैं आपको explain कर रहा हूँ जो बंदा is time market में practically in है वो बंदा जो है ना वो आपको सही तरह guide कर सकता है कि basically ये चीजें क्या होती है तो अब start करते हैं हम अपनी creative writing के इस tutorial को तो इसमें basically कुछ steps हैं जिनको follow करना पड़ता है तब जाके आप एक अच्छा content create कर सकते हैं पहरा step है write about what you know सबसे पहले आपने वो लिखना है जो आप जानते हैं जसके बार में आप writing करने जा रहे हो उसके बारे में आप कश ना कुछ तो जानते होगे ना कश ना कुछ तो आप जानते ही होंगे तो लहाज़ाब आपने उस चीज के बारे में आपने लिखना है के यार यह चीज फ्लां फ्लां चीज से विलाउंक करती है मिसल के तोर पर जैसे मैं मिसाल देता हूँ कि iPhone iPhone Apple का product है हर कोई जानता है मैं भी जानता हूँ आप भी जानते है तो Apple के इस product के बारे में आपने लिखना शुरू कर देरा है Apple की history के बारे में बैकन करें चुका है यह आपकी वो information है जो आप जानते हैं उसके बाद आपने क्या करना है हमेशा आपने अपने words को हर्फे आखिर नहीं समझना second type है कि अब आप वो लिखे जो आप नहीं जानते अब जो आप नहीं जानते यह इसके बारे में हम कैसे लिख सकते हैं आप गूगल पर जाएं गूगल पर जाकर आप सर्च करें और किसी भी चीज के बारे में आप सर्च करेंगे कुछ ना कुछ ना कुछ उससे मिलता जुलता रेलिवेंट मेटीरियल आपको वहां से मिल जाएगा नमबर थी पर आता है रीड वाइडली एंड वेल आपने चीज को लिखना है बड़े ही समूथ अंदास के साथ बड़े ही अच्छे अंदास के साथ पहले आपने उसका इंटोड़क्शन देना है देन आपने उसका पर बात कर सकते हैं उसके बैनिफिट्स पर बात कर सकते हैं उसके ड्रॉबेक्स के उपर पॉजिटिव और नेगटिव किसी भी अंगल से आप बात कर सकते हैं नेच्ट वन आता है नमबर फोर पे आपने एक हुक क्रियेट करना है हुक का मतलब होता है ना किसी को खैंचना हो अपनी तरफ तो आपने एक ऐसी स्टेटमेंट यूज करनी है कि जिससे आप यूजर्स की अटेंशन को ग्रैब कर सकें देखें कॉंटेंट राइटिंग में मैंने आपको पहले भी बताया था कि यू है ज़स्ट थी सेकिंड्स आपके पास तीन सेकिंड्स हैं कि आपने ल गए तो समझ जाएं कि आपका बक्या सारा का सारा जो कॉंटेंट है सारा जो आपका जो लिखा हुआ राइटिंग का मैटेरियल है उसको पड़ा जाएगा अधर्वाइस लोग उसको एग्नौर कर देंगे और आपकी सारी मेहनें जाया हो जाएगी ने नमबर पांस पर आत से जो न्यू वर्जिन है उसमें ये ड्रॉब है उसमें ये फाइदे हैं इस तरह से करके आपने अपनी बात को एक्स्प्लेइन करना है और उसके बाद फिर क्या होगा कि ये आपने जब अपना एक रसा ड्राफ बना लिया तो फिर आप आपके पास एक कॉंटेंट अवेल करनी है जरूर के उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप ग्रामर मिस्टेक्स किस तरह से रिमूव कर सकते हैं अक्सर लोगों को बहुत ज़यदा तंग करती हैं बहुत ज़यदा प्रॉब्लम्स क्रेयेट करती हैं उसकी रीजन ये हैं के हम नेटिव स्पीकर्ड नहीं हैं इं तो ऐसी बात नहीं होती आप पर्फेक्ट किसी भी फील्ड में नहीं हो सकते पर्फेक्ट दुनिया में सिर्फ एक ही जात है जो दुनिया में पर्फेक्ट होकर आई थी और वो थी सरकार Sallallahu Al pleihi Sallam की जात ठीक है उससे बढ़के कोई भी perfect नहीं है हम सब learning के phase में होते हैं हम सीख रहे होते हैं तो लहादा इसको मैं short करूँ तो कहने का मतलब यह है कि अब आपने जो भी content आपने लिख लिया है उस लिखे हुए content को आपने एक दफा grammatical टूल में जाकर आपने चेक कर लेना है कि जितने भी problems हैं जितने भी mistakes हैं वो सारी आपने बहां से remove कर लेनी है और जब आपने वो काम कर लिया उसके बाद दुबारा से go through करें शुरू से लेके end तक अपने पूरे content को पढ़ें समझें उसके बाद जाके आपने उसको content को या तो publish करना है या फिर अब आपने आगे client को send कर देना है तो यह overall कुछ steps हैं जिनकी मदद से आप एक अच्छा content create कर सकते हैं अच्छी content writing आप कर सकते हैं तो अभी मैं अभी ले चलता हूँ आपको लास्ट टाइम ही मैंने आपके साथ एक share किया था कि मिस्टर अबदुल्ला जो के SEO consultant है और armconsultants.org के founder है माशालला से अपना setup चला रहे हैं उनके साथ जब में discussion हुई तो उन्हों ने अपने views का इजहार किस तरहां से किया उसका अभी हम चलके सुनते हैं उनने क्या कहा उनके मलफूदात को सुनते हैं और उसके बाद प्रॉपरली फिर हमें इस वीडियो को wind अप करेंगे Assalamualaikum Sir अगर कोई ऐसा product है जिस पे बहुत कम मलूमात है या बिलकुल ना होने के बराबर है तो ऐसी सुरत में लिखना थोड़ा उसके बारे में मुश्किल तो होता है लेकिन नामुम्किन नहीं है सबसे पहले यह है कि जिस website पे वो publish होना है उस website को समझना चाहिए से दूसरे product को देखते हुए एक अंदाजे के मताबक उसको promotional content लिखना चाहिए जिस में वो for example इस तरह describe कर सकता है कि जी हम बहुत अच्छी quality के product बेचते हैं और हमारे जो product है वो affordable price पे होते हैं हमारा इतना experience है और बला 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 इस तरह की चीजें जो हैं उसमें mention की जा सकती हैं और इसके इलावा अगर हो सके तो अगर कोई उसका competitor है जो पता चल सके कि यह उसका competitor उसको देखा जा सकता है कि वो किस सरह कर रहा है उसी specific product के लिए और अगर competitor भी नहीं मिर रहा तो ऐसी सुरत में वो फोटो जो है गूगल पे images पे जाकर upload करनी चाहिए और उसकी relevant photos जो हैं वो देखने के बाद अंताजा लगा लेना चाहिए कि जहां जहां पर यह photo यूज हुई है यह जहां पर यह product यूज हुआ है उन्होंने किस तरह इसको describe किया और इसके इलावा जो है main यही है कि आप उस site को समझें और उसके product को समझें और उसके लिए अपने experience के मताबक एक unique चीज क्रियेट करें और उसमें promotional type content भी लिख सकते हैं जैसे मैंने पहले बताया कि जी हमारे यह product बहुत अच्छी quality का है इसमें जो है आपको buy करने में हमसे buy करने में दोसरों के निसमें डिसकाउंट मिल सकता है इसके लावा और भी चीज़े mention कर सकते हैं और उस product का name भी description में use कर सकते हैं ताकि वो keywords के तोर पे भी काम कर सके so basically इसी तरह कर सकते हैं लेकिन इतना मुझे जहां तक लगता है वो मुश्किल नहीं है कि आपको कहीं से भी ना मिले relevant information क्योंके internet पे हर चीज़ के बारे में कुछ ने कुछ पढ़ा होता है बले वो कितनी ही rare हो बले वो कितनी ही different हो दूसरों से बिलकुल exact चीज़ ना मिले तो करीब करीब कुछ मिल सकता है और वहां से बंदा दे के अंदादा लगा सकता है कि basically हम अपने product के बारे में क्या लिख सकते हैं सबसे बेतर यही मैं कहूंगा end pay के अपने client से पूछें के थोड़ा बहुत हमें उस product के बारे में guide कर दे ताकि हमें लिखने में असानी हो सो कुछ questions आप create कर सकते हैं जिसमें अपने client को वो दे सकते हैं कि हमें इन questions के answer चाहिए और हमें बताए कि specific product के बारे में जो उसको पता है वो हमें बता दे ताकि उस हिसाब से हम आगे लिख सकें सो यह कुछ simple सी tips हैं जिनके जो useful थाबत हो सकती है एक ऐसे product के लिए लिखने के लिए जिसके बारे में information बहुत कम है या बिल्कुल भी नहीं है so hope कि यह help करेंगी बहुत शुक्रिया जिजाका ल्ला तो दोस्तों आपने अबदुल्ला साब की बाते सुनी है उन्हों ने जो जिन बातों का इज़ार किया है कि हमें इन चीज़ों को focus करना चाहिए तो बिल्कुल मैं उनसे agree करता हूँ कि कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो के impossible हो impossible का मतलब होता है I am possible कि मैं इसको possible कर सकता हूँ तो कुछ भी impossible नहीं है लहादा आपने focus करना है अपनी skills के उपर आपके पास vocabulary आपके पास available है माशाला से तो उस vocabulary को इस्तमाल करें कुछ research करें कुछ अपना content कुछ अपना पास से experience को add करें और इस तरह से करके आप एक अच्छा content create कर सकते हैं उम्हेद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो भी पसंद आई होगी मिलते हैं इसी तरह की एक और वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ख्यार रखिएगा इस वीडियो को like कर दें दोस्तों के साथ share कर दें ताके maximum maximum लोगों तक message हमारा पहुंच जाए तब तक के अधिये अलाहाफिज बिस्मिल्लाहि रख्मारी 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 असलाम लेक्म दोस्तों मेरा नाम है महमर याकूब और आप देख रहे हैं एम वाई सुलिशन्स यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बड़ा ही powerful टूल बताने जा रहा हूँ जिसकी मदद से आप अपनी writing में जान डा सकते हैं जी हाँ दोस्तों आप में से बहुत से लोग अकसर ये अपने mind में attention का शिकार रहते हैं कि यार हमने writing करनी है उसके लिए हमें जो है ना बहुत सारी problem का सामना है पहली बात तो यह है कि हमारे पास words का इतना जखीरा नहीं है especially ना हम लोग ना English का हमारे पास इतना जखीरा नहीं होता words हलांके English में एक एक words के बहुत सारे meaning होते हैं लेकिन उसके बावजूद हमारे पास English के जो words हैं वो बहुत कम होते हैं ताज इसकी वादा से हम ना हिचक चाते हैं English बोलते हुए और English लिखते हुए लेहाजा आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग आप लोग कभी भी English लिखते हुए किसी भी टेंशन का किसी भी जबजब का शिकार नहीं होगे तो दोस्तों अक्सर देखा होगा आपने कि जब आप राइटिंग करते हैं तो आपको problem यह face करनी पड़ती है कि यार मैं मेरा जो project है यह business से relevant है business की fields relevant है अब business में जो language इस्तमाल करनी है वो language किसी और किसम की होती है उसमे वर्डिंग जरा professional level की हम वर्डिंग यूज़ करते हैं ऐसे ही होता है उसके लावा अगर हम बात करते हैं academic writing की तो academic writing के point of view से जो statements होती है वो बड़ी ही जबरदस होनी चाहिए आपकी बड़ी अच की हैं तो आपको अच्छे marks मिलते हैं आपका client भी आपसे खुश होता है एक बात हो गई फिर एक और यह भी आता है कि जब आपको writing कर रहे होते हैं तो आपने general English लिखनी है जैसे आप यह communication कर रहे है conservative आपका जो बात बात करने का style है वो communicative है आप लोगों के साथ लोगों को सिर्फ arguments दे रहे हैं आप लोगों को explain कर रहे हैं तो यह आपको ना इस चीज की attention रहती है कि यार मैंने यह फ्लाँ फ्लाँ ऐसे लिखना है यह फ्लाँ फ्लाँ ऐसे जो मैं करने जा रहा हूं इसकी जो tone है इसकी tone यह वाली है इसकी tone business की होगी इसकी tone जो है वो academic होगी इसक tone general होगी तो आप लोग ना इस चीज के point of view से इस बात पर बहुत ज्यादा जोर देते हो कि यार हम किस तरह से इसको आगर लेकर चले क्योंकि हमने कौन से words हमने किस language में इस्तमाल करने हैं तो आज के बाद यह वीडियो देखने के बाद मैं दावे से कह सकता हूं कि आपकी वो सारी की सारी problem जो हैं यह सारी खतम होने वाली हैं शुरू से लेके end तक इस वीडियो को लास्मी देखिएगा लास्मी देखिएगा लेकिन वीडियो की तिरस जाने से पहले kindly अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को है यह टक्स है यह दिकने में तो बिल्कुल होके लग रहा है आपको कोई इसमे क्को आपको 6 है को Zwe को आपको एर्र नहीं आ रहे लेगिन से बहूर सारी प्रौब्लम का सामना करना पड़ेगा कभी आपने फूर्स टॉप का कभी वह सारी प्रॉब्रम्स आप को फियक्त करना पड़ेगी पिछली वीडियो एP मैंने आपकर बता दिया था आपने किस तरह से इसको रिफाइन करने हैं आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं किस तरह से आपने इसको मजीद रिफाइन करके अपनी स्टॉन के कोडिंग लेकर आना है अब मैंने ये कॉंटेंट लिखा इसको मैं यहां से करूँगा कॉपी कंट्रोल एक कर कि मैंने किया कॉपी कंट्रोल सी किया गया है आपने जाना है Grammarly की वेबसाइघ जैसे ही जाएंगे अब यहना पर जा कर आपने क्लिक करना है नियू आप नियू पर क्लिक करेंगे जैसे ही आपके सामने इस तरह का एंटरफेस आएगा तो आपने यहां पर लाकर जो डेटा कॉपी किया होगा वह यहां पर कंट्रोल वी कर देना है जैसे ही आप कंट्रोल वी करेंगे आपके सामने ग्रामरली का यह expert है किस level की आपकी जो writing है किस किसम की writing करने जा रहे हैं देन बारी आती है कि आपका जो content है वो informal है formal है कि neutral है ठीक है देन आपकी domain कुन सी है domain आपकी यह तो academic होगी यह तो आप academically काम कर रहे होंगे यह आप business के लिए काम कर रहे होंगे यह आपकी general है यह email है यह casual है यह पिर creative writing में आप काम कर रहे हैं तो इस में optimistic है friendly है urgent है analytical है respectful है intent आप क्या करना चाह रहे हैं आपने लोगों को inform करना है आपने लोगों को describe करना है आपने convince करना है या आपने फिर एक story सुनानी है यह आपने यहां से goal set करने है फिर grammarly का यह software जो है यह website जो है सेट किये हुए है उसके point of view से यह आपको सारी information बताएगा अच्छा फिल्द आपने आपको बताता हूं कि मैंने यहां से किया knowledgeable और यहां से मैंने इसको neutral ही कर दिया उसके बाद मैं चुके मैंने academic writing का यह task किया हुआ है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ academic पर क्लिक करके उसके बाद मैंने जो content लिखा हुआ है वह content है confident level का confident level का यह neutral level का मैं फिला आल से कर देता हूं confident कि मैं अपने जो जो भी मैंने discussion की है मैं उसके बारे में confident हूँ तो मैंने confident पर क्लिक कर लिया अगर आप कोई funny character को explain करने जा हैं तो आप joyful पर क्लिक कर दें आपका जो जो राइटिंग होगी उसमें वह joyful के लिहाज से आपकी mistakes को remove करना शुरू कर देगा optimistic friendly यह सारे के सारे tools आपने इस तरह से इस्तमाल करने है then intent का मतलब है कि यहां से आपने बताना है कि आपने लोग आपने inform करना है describe करना है या convince करना है इस में से कोई एक आपने choose करना है मैं फिलहाल describe करें जा रहा हूं यह सब कुछ मैंने okay कर लिया यह सारे मैंने select कर लिया इसके बाद मैंने कर देना है done जिस तरह हैं जैसे ही मैं done करूंगा तो grammar ली उसके मेरे सारी की सारी जो problems हैं उसके लिहाज से मेरी reading देखी यहां पर कह रहा है कि से पहले आप कॉमाल गए आपने सिर्फ इस पर क्लिक करना है और वो खुद ही उसकी setting कर देगा आपने just इनके उपर blindly एक बार आपने goal set कर दिये then आपने click करके click करके आपने इनको इस तरह से आपने इनको blindly क्लिक करकर करके आपने इनको convert कर द आपने और लाकर आपने यहां पर paste कर देना है तो अब क्या होगा कि इसकी मदद से अब जो आपका client है वो आप से बिलकुल happy होगा बिलकुल आप से खुश होगा रहादा इसकी मदद से आप maximum clients maximum जो projects है वो gain कर सकते हैं बहुत का ऐसे होता है कि आप किसी project की बिडिंग कर र mistakes होती है तो वहीं पर client सोचता है कि यार अगर यह statements के अंदर यह problems कर रहा है यह issues create कर रहा है तो यह मेरे काम के अंदर कितनी problems create करेगा तो इस तरह से आप अपनी उस text को भी लाकर आप grammarly में चेक कर सकते हैं then आप इसको easily remove करके refine करके तो आप इसको आगे share कर सकते हैं तो उम comment section में अपनी राय का इज़ार जूर कीजिएगा रौम में याद रखिएगा practice last में कीजिएगा अल्ला हाफिज बिस्मिल्ला ही रख मारी रख मारी रख में असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हम आपका होस्त मुहम्मद याकूब और आप देख रहे हैं my solutions दोस्तों आज की इस वीडियो में जो आपने थामने में पड़ा है इंशाला वही चीजिए आपको मिलेगी इस वीडियो में हम आज बात करने वाले हैं कि अगर आप एक content writing करना चाते हैं content writer बनना चाते हैं तो आपके पास किन 6 skills का होना जरूरी है यह six skills जिस बंदे के पास जिस content writer के पास होंगी इंशाला इंशाला वो person बहुत ज्यादा त्रक्की करेगा इस field के अंदर तो वीडियो के जाने से पहले अगर अभी तक आपने मारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो काइन इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइक ओन पर क्लिक करना हर्गीस मत भूलिएगा ताके हर आने वारी वीडियो का notification आपको मिलता रहे तो दोस्तों बात करते है कि कौन कौन सी स्किल्स आपको चाहिए फर्स्ट वन है औरिजनलिटी औरिजनलिटी का मतलब है कि आपका काम हंड्रड परसंट आपका अपना होना चाहिए किसी का आपने एक वर्ड भी कॉपी पेस्ट नहीं करना Content बहुत सार अवेलेबल होता है बहुत सारी साइट के उपर वो ही बात जो आप लिखना चाहुँ हो अवेलेबल है लेकिन आप ने उसको अपनी language के अंदर आपने उसको अपनी hurricane में convert करना होता है इसको हम paraphrase भी कह सकते हैं बात वही होती है लेकिन आपने उसको अपनी language के इंदर convert करके paraphrase करके री-phrase करके आपने उसको provide करना होता है तो paraphrasing की वीडियो मेरी इस channel पर पढ़ी है वो उसके description में आपको link भी मिल जाएगा कि आप किस तरह से paraphrase कर सकते हैं second point है accuracy accuracy का मतलब है कि जो चीज आप से मांगी गई है जिस चीज के बारे में पूछा गया है वो ही चीज़ें आपने provide करनी है यह नहीं कि आप से पूछा गया है कि health के बारे में लिखें तो आप health को छोड़कर आप चले गये हैं traveling के अंदर ऐसा नहीं है जो client ने पूछा है आप से जो भी आप जिस चीज के अपर आप बात करना चाहरे हैं वो बिलकुल आप 100% sure हो और आपको पता हो आपने accuracy के साथ किस तरहां से काम करना है नबर तीन पर आता है vocabulary vocabulary का मतलब है कि आपने best of the best wording यूज़ करनी है ना बहुत जैदा आपके high class words हो ना बहुत जैदा low class के हो middle में रहागे आपने वाद करनी है ताके हर बंदा उसको असानी के साथ पढ़ सके समझ सके अक्सर होता है कि लोग ना spinning tools यूज़ कर लेते हैं spinning tools का मतलब है कि आपने बहुत सारे online tools available है जहां पर data आप डालते हैं वह data को spin करके आपके सामने उसको paraphrase करके आपके सामने उनको provide कर देता है उसको अगर आप चेक करेंगे जाके plagiarism tools में तो plagiarism नहीं आता लेकिन अगर उसको closely आप पढ़ेंगे ना तो बहुत ज्यादा उसमें problem आती है कि wording उसमें बहुत ज्यादा tough यूज़ की है जो के आम बंदे की समझ में नहीं आ सकती लहादा जो wording आपने use करनी है कोशिश करनी है कि आपने एक तो इस तरह के tools इस्तमाल नहीं करने और दूसरा यह है कि आपने जो भी काम करना है properly आपने समझ लेना है कि यार इसकी अच्छे से अच्छा word आपने use करना है जो उस field में बहुत ज्यादा wording इस्तमाल हो रही हो ना उसी चीज़ को आपने use करना है ताके आपको बताने में और पढ़ने वाले को समझ दे में कोई tension ना हो नमबर फॉर पर आता है research ability आपको research करनी आनी चाहिए कि यह एक topic है एक point है इस point को लेकर मैं कितनी तरहां से सोच सकता हूँ कितनी तरहां से मैं research कर सकता हूँ ताके मुझे best possible जो चीज़ें मों मिल जाए बहतर से बहतरीन content आपको मिल जाए बहुत सारी sites available हैं बार बार मैं आपको बता रहा हूँ बता चुका हूँ कि अगर आपने research करनी है तो अगर आपने कोई article लिखना है तो आपको अच्छी research चाहिए अच्छी research कैसे हो सकती है गूगल में जाके आप research करें अगर आप content writing करना चाह रहे हैं तो उसके लिए बहुत सारी sites available हैं कोई सब search engines भी available हैं जैसे design articles design articles के अगर आप जाकर काम करना चाहिए तो अगर आप उसके उपर जाएं तो समझोगे वो भी एक बहुत बड़ा search engine है आप वहां पर जाकर किसी भी topic के बारे में लिखेंगे तो आपको बहुत सारा content वहां से मिल जाएगा तो research करना आपको आना चाहिए यह हमारा number four skill है जो के content writing करने वारे बंदे को के पास यह skill भी होनी चाहिए number five पर आता है speed आपने जो भी काम करना है जो भी आपने content create करना है उसमें आपकी speed और आपकी accuracy को देखा जाएगा speed आप ही कितनी है अब one thousand words एक जो professional in field के अंदर जो बंदा already available है वो तो असानी साथ कर लेगा क्योंकि उसका तो habit होती है कि उसने daily के तीन जार चार जार पांच जार words लिखने ही लिखने है वो तो असानी से कर लेगा लेकिन जो बंदा एक नया नया इस field के अंदर in हो रहा है उसके लिए एक दिन के अंदर एक अजार words वो भी अच्छी खासी research करके originality के साथ उसने वो प्रिजेंड करना है फिर इसका बेहतर हाल यह है कि आप अपनी जो है ना typing speed थोड़ी बढ़ा लें कि typing के courses कर लें कि software available है online उनको डाउनलोड करें typing master को डाउनलोड करें उसके अपनी राइटिंग speed को बढ़ाएं ताके आप maximum maximum content minimum time के अंदर आप प्रवाइड करने वाले बन जाए नो डाउट कि आपके पास material बहुत अच्छा है लेकिन अगर आपके पास speed नहीं है उस material को deliver करने की तो क्लाइंट आपका कल को आपस नराज भी हो सकता है और यवर six पे आता है critical thinking के जो भी आप चीज दिख रहे हैं उस में आप किस हद तक आप सोच सकते हैं अगर आपको ए इतनी तरहां से present कर सकते हैं जैसे health and fitness है तो आप health and fitness को relate कर सकते हैं कि अगर आप healthy foods खाएं अगर आप fruits खाएं तो आपको आपकी health में इंटेन रहेगी मजीद अगर अगर आप इसको मजीद अगर आप इसको open करेंगे broad करेंगे तो फिर आप यह कह सकते हैं कि यार अगर साथ आप अपनी फिल्ट्रेस पर तवज्ज़ दें, वाग करें, रणिंग करें, जोगिंग करें, मतलब कि क्लाइंट रहे तो आपको जस्ट ये एक कहा कि यार मुझे सिर्फ इस टॉपिक के ओपर ना कॉंटेंट चाहिए, लेकिन उस इस कॉंटेंट को कितना क्रियेटिव बना कर आप पेश का सकते हैं, यह चीजिए अगर आपके अंदर ड्वेलप हो जाएं, तो आप ना सिर्फ कॉंटेंट राइटर बनेंगे, बलके आप एक सकसेसफुल कॉंटेंट राइटर कहलाएंगे, तो अमीद गरता हूँ कि आपको आख़विल्लाहिम निश्यत्वा निर्वाजीम, बिस्विल्लाहिरु रह्मान इर्वाहीम, असलाम अलेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका होस्ट मुहम्मद याकूब, और आप देख रहे हैं MYSolutions YouTube चैनल, दोस्तों, प्रोफेशनल कॉंटेंट राइटिंग कोर्स के और रिफाइन से रिफाइन करके आगे प्रिजेंट कर सकते हैं, तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा, हर वो बंदा चाहे वो प्रोफेशनल है, चाहे वो बिलकुल स्टार्टिंग स्टेज के उपर है, उसे चाहिए कि ये वीडियो पूरी आगे प्रोफेशनल लाइफ में इंप्लिमेंट करके तो मैक्सिमम मैक्सिमम बैनिफिट वहां से गेन कर सके, कुछ लोग ने मुझे रापता किया था, परसलिक उनने कहा था कि सार काइनली आप बता दें कि ग्रामरली पर गोल्स सेटिंग कैसे की जाती है, और गोल्स सेट करते हैं, राइटिंग बहुत बड़ी एक वर्ल्ड है, राइटिंग में कॉंटेंट राइटिंग भी आती है, एकडेमिक राइटिंग भी आती है, क्रियेटिव राइटिंग भी आती है, बहुत सारी और भी इसकी काटेगरी है, तो आप किस काटेगरी के लिए काम कर रहे हैं तो मैंने आपकी सहुलत के लिए और डी कॉंटेंट लिखे रखा हुआ है इस कॉंटेंट को अभी हम यहां से कॉपी करेंगे और ग्रामरली में जाके हम इसको पेस्ट करेंगे और फिर मैं आपको वहां पर दिखाऊंगा कि आपने किस तरह से से अपनी गोल्स को सेट करना है तो अब देखीगा मैं भी आपको यह इस टैटे को मैं यहां से करता हूं select आप चाहे तो यहां से आप mouse से भी selection कर सकते हैं आप चाहे तो आप control A करेंगे तो यह सारा का सारा data select हो जागा और इसे आप control C कर ले यहां से आप right click करके तो यहां से आप copy कर ले जी copy करने के बाद अब आपने जाना है Google में और यहां पर जाके करके आपने search करना है grammarly.com grammarly.com आप सार्च किया आपके सामने grammarly open हो जाएगा ठीक है यहां से आपने इस पर search करना है और मैं चुक्त के पहले से already इसमें login हूँ इसलिए मुझे इसने कोई आगे से login detail नहीं पूछी अगर आप भी इसला login होंगे तो direct आपके सामने इस तरह से यह page open हो जाएगा और यहां पर आप जाके अपने data को check कर सकते हैं दो methods है या तो आप upload पे click करके file पूरी की पूरी upload कर लें यहां से आप click करें upload पे और जहां पर भी आपकी file पड़ी है उसको आप order दें वहां से आपकी file को pick कर लेगा अगर आपने ऐसे नहीं करना तो आप new पे click करेंगे new पे click करने के बाद आपके सामने grammarly इस तरह से open होगा और यहां पर जो data आपने यहां से copy किया हुए ना वो अब आपने लाकर यहां पर paste कर देना है यह मैंने paste कर दिया जैसे ही paste करेंगे 40 तोर पर आपके सामने grammarly यह एक dialogue box open कर देगा कि अब आप अपना यहां पर goal set करें अगर किसी वज़ा से आपका यहां क्लिक हो जाता है और goal वाली जो window है वो खत्म हो जाती है तो आपने परेशान नहीं होना आपने राइट साइड पर आ जाना है यहां पर लिखा हुए है हाइड एसिस्टन्ट और आपने गोल्स पर क्लिक करना है तो वही वाला जो इंटरफेस था वही वाली जो पॉप अफ विंडू थी वह आपके सामने दुबारा से उपन हो जाएगी अब यहां पर पूछ रहा है कि आप गोल्स सेट करें एक दो तीन चार्थ पांच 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 क्वेश्चन्स पूछ रहे हैं कि सब फस्ट फस्ट आफ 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 आप किसके लिए बात कर रहे हैं आप जेनरल कंकम डिसकेशन करना चाह रहे हैं आप नौलीजेबल डिसकेशन करना चाह रहे हैं या आप एक्सपर्ट काम करना चाह रहे हैं जी मैं चाहता हूं कि मैं एक्सपर्ट लेवल पर अपने इस डैटे को प्रिजेंट करना चाह रह में communicate करना चाते हैं या फॉर्मल में formal और informal या ना formal हो ना informal हो mix अगर आप करना चाते हैं तो आप अपनी मरजी से इस को neutral रखके भी आप कर सकते हैं then मैं नहीं आख से करता हूं जी मैं formal communication करना चाह रहा हूं ठीक है उस के बाद next माता है domain domain का मतलब है कि आप किस category के कर रहे हैं आप business category के लिए काम कर रहे हैं आप academic writer है academic purpose के लिए आकड़मिक करना चाए है तो सुझाई कर लेए आप generally बात करना है तो आप जैन्डराल पर क्लिक कर ले सब्सक्राइब मतलब की email करना चाह रहे है Vari remains äl ner करना चाह रहे हैं jagates करना है वो creative writing करते हैं तो यह जो दो चीज़े हैं ना casual और creative writing यह अभी वो आपको इसकी access नहीं दे रहा इसके लिए थोड़ा सा जो है ना वो आपको करना पड़ेगा आपकी audience को change करना पड़ेगा यह देखें formal में creative और casual नहीं होता formal में straightforward बात करते हैं लेहादा यहां पर casual और काज यहां पर casual और creative की option नहीं आ रही जैसे ही मैं इसको करूंगा expert तो यहां पर अब और देखें आप्शन नहीं आ रही ठीक है तो आपने अपनी मर्जी से इसको domain को set करना है देन आती है आपके ton क्या होगी बात करने का लहजा आपका क्या है neutral है आप confident है आप joyful है आप optimistically काम कर रहे है friendly मैंन में काम कर रहे है आपने कोई urgent message देना है उसकी आप बात कर रहे हैं आप किसी चीज को analyze करना चाह रहे हैं तो उस क्या है आपकी आपकी intention क्या है कि आप लोगों को inform करवाना चाह रहे हैं आप उस चीज को explain करना चाह रहे हैं आप करना चाह रहे हैं या आप कोई story बताना चाह रहे हैं यहां से आप कुछ भी आफ्ट कर सकते हैं जी मैं लोगू मैं descriptive करना चाहरा हूं describe पे क्लिक करके आपने done पे क्लिक कर देना है वो थोड़ी सी searching करेगा थोड़ी सी वैरिफ कर ये रखें आप इसको overall checking checking कर रहा है और आपको सारे problem आपके explain करना शुरू कर देगा अब आपने करना कुछ नहीं है सिरफ आपने इन पे क्लिक करते जाना है और आपने blindly आपने इनके उपर क्लिक क्लिक करते जाएंगे तो ये सारी आपकी problems को remove करता जाएगा सारी आपकी mistakes को remove कर देगा और आपके data को बड़ा अच्छा refine करके लोगों के सामने आपके क्लाइंट के लिए इसको प्रिजेंट कर देगा ये सारी जितनी भी यहां पर ये options आ रही है 62 suggestions दी है इसने ये सारी के सारी अब आपने क्योंकर आपने goal set कर लिया हुआ है लेहादा आपने अब बगैर कुछ सोचे हुए आपने इस पर क्लिक करके आपने इनके उपर क्लिक करते जाना है तो ये आपकी problems को आपकी जो इशूज है उनको remove करता जाएगा और आपका सारा data refine हो जाएगा उसके पाद आपने करना किया है दुबारा से आपने यहाँ पर कंट्रोल A करना है कॉपी करना है कंट्रोल C करें कॉपी करें और आपने यहाँ पर लागे इसको दुबारा से कंट्रोल V कर देना है तो वो data जो आपने यहां से copy किया था वो सारा data आपने यहां पर लागर copy paste कर दिया अब जो data आपके पास यहां पर है वो बिलकुल refined है अब आप इसको control S करें control S करने के बाद आप जहां पर जैसे चाहरे हैं आपने mail करनी है mail में send कर दें आपने WhatsApp करना है WhatsApp कर दें Skype पर send करना है Skype पर send कर दें even कि जैसे भी आपने client को यह चीज प्रोवाइड करनी है यह फाइल प्रोवाइड करनी है आप इसको कर सकते हैं तो उमीद करता हूँ कि दोस्तों यह वीडियो भी आपके लिए बड़ी informative होगी बड़ा अच्छा आपको यहां पर कुछ सीखने को मिला होगा अपना ख्यार रखिएगा दौाओं में याद रखिएगा अल्ला आफ़ेज बिस्मिल्ला आपका होस्त मुहमद याकूब और आप देख रहे हैं M.Y.Solutions दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं इंशाला आपको प्रेक्टिकल करके दिखाऊंगा किस तरह से कॉंटेंट राइटिंग करते हैं लास्ट टाम मैंने वीडियो अपलोड की है तो उसमें लोग में मैंना एक स्टेटमेंट बोली थी के कॉंटेंट राइटिंग इस ड्रीम जॉब तो एक परसन ने एक सब्स्राइबर ने जो हैना वो कॉमेंट किया के इसल लोग कहते हैं कि कॉंटेंट राइटिंग बोत कैसे किया जाता है किस तरहां से डेटा लेते हैं कहां कहां से आप सर्च करते हैं किस तरहां से आप सब कुछ मिल मिला कर आप अपना एक कॉंटेंट करेट करते हैं तो शूरू से लेके एंड तक इस वीडियो को देखिएगा वो लोग जो राइटिंग करते हैं उनके लिए बहुत ही जबरदस और पावरफुल उनके लिए बड़ा ही इंपॉर्टन ये टापिक बन जएगा बड़ी ही जबरदस उनके लिए वीडियो बन जएगी और लाइफ टाइम आपको ये चीज जो है वो काम आएगी इंशाला इंशाला तो वीडियो को जाने से पहले काइनली अगर आपने अभी तक मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइनली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन पर क्लिक करना हर्गीज हर्गीज लब गूलेगा ताकर हर आने वाली वीडियो का नोटिफकेशन आपको मिलता रहे तो दोस्तों बात करते हैं अब अपने हम उस टॉपिक की फिल्स करें कि आपके पास कोई टॉपिक आया है उस टॉपिक के उपर आपने कोई कौन्टंट राइटिंग करनी है तो सब first of all सबसे पहले तो आपको पता औनا चाहिए कि आपने करना क्या है सबसे पहले आपके पास कुछ तूर्स का होना पोज़रूरी है फर्स्ट आफ ओल आपके पास MS Word इंस्टॉल लेटेस्ट वर्जिन हो जाए तो इनफ है तो 2010-2013 भी इनफ है इसके ओपर भी आप इजिली कर सकते हैं कोई इश्व नहीं है मेरे सामने यह 2016 का यह लेटरस्ट वर्जिन मेरे पास अभी तक जो है इस्टॉल किया हो मै सबसे पहले आपने यह आपर टाइप करने उस टाइप की हुए काम को फिर आपने ग्रमरली में जा कर चेक करने गाद पिर आपने उसको किसी भी प्लेजरिजम चेकिंग website के ओपर जाकर आपने उसको paste करना है plagiarism check करना है फिर आपने उसको proof read करके और client को send करना है अगर आप इन steps को follow करेंगे ना तो इंशाला इंशाला आपका client ना सिरफ आप से satisfy होगा बलके वो मजीद आपको काम देगा जिससे आपका मजीद काम बढ़ जाएगा तो इंशाला शुरू से लेकि अंट तक इसको देखते रहिएगा मैं इसमें जो है ना प्रॉपरली आपको live करके दिखा रहा हूं किस तरह से content writing करते हैं कि आप सबसे पहले अपनी file को save कर ले जो भी आपने काम करने तो जो मैंने आज topic चूज किया है आपको present करने के लिए वो topic है home security तो मैं सबसे पहले word file उपन करता हूं ctrl s करके मैं इसे document को desktop पे save कर देता हूं desktop मैं लिख दिया home security home security home security लिख के इसको मैंने desktop पे save कर देना है desktop मैंने इसको save कर दिया अब सबसे पहले आपने इसका एक अच्छा सा title बना रहा है सबसे पहले आपने इसका एक अच्छा title बना रहा है ताके जो बंदा भी आपके site के ओर रहेगा ना जो भी आपके content को पढ़ने के लिए सबसे पहले आपके title को बढ़ेगा title के लिखा हुआ है title कैसा है किस किसम का title आपने दिया हुआ है तो कैच्छी title होगा तो आप अच्छा content कर सकते हैं तो title इसका बना लेते हैं home security what a look inna home security what a look inna home security what a look inna home security मैं यहां पर आपको दुबारा से यह कहता हूँगा कि बार अबार आपको यह कहूँगा कि जब भी आपने काम करना है ना तो सबसे पहले आपने सबसे पहले आपने file को save करना है और जब भी आप 2-3 दफा 2-3 lines लिख लें तो आप साथ साथ control S control S करते रहें, save करते रहें ताके आपका काम save रहे जाया ना हो अब इस point of view से आपने Google पर जाकर search करना है कि आपको home security is relevant जो Google अपर already published article लेना वहां पर क्या data लिखा होगा है वहां से आपने हिंट लेना है अब करना कि आपने home security आपका topic है अब आपने करना कि गूगल में जाएं Google में जाके आपने यहां पर लिखना है इजाइन आर्टिकल यह देखें इजाइन आर्टिकल्स E-Z-I-N-E-A-R-T-I-C-L-E-S इजाइन आर्टिकल्स इजाइन आर्टिकल्स जब आप लिखेंगे रहे तो इस तरह से आपके सामने interface open हो जाएगा यहां पर आपने result पर इस section में लिखना है जो भी आपका topic है आप content writing कर रहे हैं आप graphic designing कर रहे हैं आप web development कर रहे हैं social media marketing कर रहे हैं किसी भी field से relevant आप यहां पर लिखना चाह रहे हैं तो आप लिखना करना है directly यहां पर आपके आपने topic को लिखना है यासे मेरा topic है Home security Home security इस पर आपने सेर्च किया जैसे ही आप सेर्च करेंगे तो आपके सामने लातादाद यहां पर जो है ना number of articles आपके सामने अपर जाएंगे देखें यहां पर 12100 articles यहां पर अवेलिबल है Home security आपर तो आपने क्या करना है इन मेंसे जो main main articles हैं जिसके और ऐसे आपने articles आजेंगे then आपने इन सब articles को open कर लेन है open करने के बाद आपने सबसे पहले काया काम करना देखना है क्या यह आपके fields से relevant हैं आपके topics से relevant हैं के नहीं है Home security system यह okay है selecting the best security system for your home यह okay है four main objectives of a home security system one of the best and history of home security security इसको चाहे आप lead कर कोई और open करने बहुत सारी यहां पर options available हैं आप कुछ भी जाकर यहां से आप हासिल कर सकते हैं अब करना क्या है आपने जो data यहां पर दिया हो और इस data को आपने अपनी wording में convert करना है इसको आपने जैसे यह लिखा हुआ like other home इसको अपने इसको अपनी wording में convert करना है paraphrase इसे हम कहते हैं अगर आपको paraphrasing नहीं करनी आती तो इस video की description में मैंने एक link दिया होगा है जिसमें आपको paraphrasing किस तरह से की जाएगी paraphrasing करने का जो procedure है वह आपको वहां से समझ आ जाएगा उसको आप देखें paraphrase आप कर सकते है paraphrase का मतलब होता है कि जो data यहां पर दिया होगा है जो जो भी आपने पढ़ा है इसको आपने अपनी language में लिखना है बात वही होगी लेकिन words आपके अपने होगे ठीक है तो इस तरह से आपने इनकी paraphrasing करनी है अब देखें कुछ data यहां पर दिया होगा है कुछ data यहां पर दिया होगा है कुछ यहां पर है हर एक में स्टार्टिंग में आपने introduction देना होता है जो भी आप article लिख रहे है उस article में आपने starting में आपने introduction देना है तो इस तरह से आपने इन चारों को पढ़ना है, पढ़ने के बाद फिर दबारा आपने क्या करना है, इसको आपने उपन कर लेना है, अब इसको आपना इस तरह से कर लें, कि आप एक ही टाइम पर साइट को भी देखते रहें और एक ही टाइम पर आप काम भी करते रहें तो आपने इसकी सैटिंग लिस तरह से कर लेनी है इसको थोड़ा मैं यहां से शौर कर देता हूं इसको भी फिलहाल मैं यहां से ऑफ कर देता हूं अब देखिए मेरे सामने साइट उपर आगे नीचे यहां पर यहां अब मैं यहां पर स्टार्टिंग कैसे करेंगे कि आपने स्टार्टिंग बात करनी है कि होम सेक्यूरिटी होम बेसिक ली क्या होता है होम इस प्लेस वेर यू अब मैं अब बात करनी है कि बेसिकली होम होता कि है तो मैंने प्रोपर ली जोग है अगर मैं इसको इस तरह से लिखने बैठ जाओगा ना तो यह बहुत लंबी वीडियो बंजेगी और आप लोग ने उक्ताव जाएंगा यार यह पतानी वीडियो होता मैं नहीं पतानी काब आर्टिकल होगा तो मैंने आपके लिए आर्टिकल औरेडी लिखके रखा हुआ ताके टाइम बेस्ट ना हो टॉप तरीका का मैंने बता दी है क्या आपने करना किया है सिंपली यहां से साइड्स ओपन करनी है यहां से आपने स्टार्टिंग में पढ़ना है कि इसने क्या बात किया इसने इंट्रो में क्या बात किया इसने इंट्रो में क्या बात किया जब आप इन सब को पढ़ लेंगे आपका माइंड बन गया अब माइंड जब आपका बन गया तो आपने क्या करना है आपने इसका इ लेहा हम आप तर इसमें से को बधिन खिया में तो इस निश्में uda जो डिखेशा जड़ आप आप जो अजगे कि आप बात खायकरे देक्वाइम देशकों महीं flot yeah झा टॉर मैन और इस ज़oga डिखय यह है तो इस तरह से हमिन सब को पड़ इन के मिड़ पॉरिशन में क्या लिखा हुगा है और finally इनने conclusion कैसे दिया है conclude कैसे किया है तो ये conclusion में इसमें क्या किया वैजिसमें काया कि मज़ीद अगर आप चाहते हैं कि आप अपने होम को मज़ीद बैटर कर सकें तो आप हमसे contact करें तो ये देखे मैंने अपके लिए जो आटिकल लिका हुगा थाओ उ तो ये मैं सारा आडिकल लिखा था अच्छा ये आजिकल लिखा अब देखें इस पे भी श् artık में आपने क्या किया ये आपका टाइतल हाँ इसको में सैंट्रलाइज कर देता हूँ यहां से ये आपका सामनी ये heading बन गे यह आपका home is a place where you have to stay for a long period यह इसका आगया introduction आगे यह different आगे points आगया कि आपकी home security के अंदर कौन कौन सी बाती होनी चाहिए जो बाते यहां पर लिखी हो इसे steps लिखे हो इसे steps को ठाकर मैंने अपनी heading बन लिया और इसने यहां पर यह कुछ points लिखे है इसके points को मैंने जो इसकी और वहां पर जाकर मैंने लिखे दिया तो इस तरह से आप अपना काम कर सकते हैं और finally जो last paragraph होता है यहां पर आपने properly उसको finalize करना होता है end करना होता है कि यहार किस तरह से आप आप का जो business है उस business की तरफ लोगों को आपने लोगों को जो भी इस article को पढ़ेगा वहां पर आपने bottom पर आपने अपना link देना है उस link पर वो click करके वो आपके site पर चले जाएंगे you can contact us for more idea देखे contact us यहां पर आपने क्या करना है यहां पर आपने अपनी site का यहां आपका जो भी blog है जो भी आपकी official website है जिस तक आप लोगों को लेकर जाना चाह रहे हैं इस content के जरीए से उसका आपने यहां पर link देना है link किस तरह से लगाएंगे contact us लिखा हुआ है यहां पर आपने simple क्या करना है इसको set करना है set करने के बाद control के करें जैसे control के करेंगे यहां पर कह रहा है link address दें तो जो भी आपका link address है जो URL होता है जैसे URL है इसे copy करें copy करने के आपने यहां पर लाकर paste कर देना है paste करने के बाद आपने okay कर देना है तो आपका यहां पर URL देखें यहां पर यह शोगा रहा है के control plus click करेंगे तो आपको उस site पर ले जाएगा लेकिन जो कि यह हमारी site नहीं है इसलिए हम इसको फिलहार यहां से remove कर देते हैं तो यह एक आ 510-520 तक आप जाएं 510-520 तक जाएंगे तो चुलाइंट आप से मजीज सैटिसपाज़ और चोलो इसने काव अच्हा किया हुआ है अच्छा यह तक यहां पर इस तरह मेरे कितने अर्टिकर यहां पर कितने वर्ड्स हैं 510 यहां पर यहां पर उसने वर्ड्स अवेलिबल है काम तो कर लिया अब यह काम अबी में कमल नहीं हुआ इसको करें कंट्रोल है कंट्रोल सी करने के बाद अब आपको मैं ले जाता हूँ इन ग्रामर ली इसे यह ग्रामरली का मेरे अप इस पास यह विजिद ई इंस्टॉल ऑ ग्रामरली में आप जाएं नोगर्वाली ड़ करें कि आप फ्री वर्जियन यूज ना करें आप ग्रामऱी का वो वर्जन यूज करें जो पेड है प्रीमियम यूज गरें ताकि आपको मैकसिम्म जितनी भी प्रोब्लम्स है वह सारी के सारी आपको शो हटाए मैंसमें डेटा कौपी किया यहां पर लागमाने पेस्ज कर आप देखें यह जित्रह मरती एचा राइटर हो उसकी मिस्टेक्स निकलाती हैं प्रॉब्लम्स कहीं पर फुल स्टॉप नहीं कहीं पर इसमाल लिखना था पर आपने आर्टिकल्स लगानी था यह सारी प्रॉब्लम्स आपको यहँ पर मिलेंगी फिल है यहां इस्टम ख़रहा कि आपका जो ओराल स्कोर वहां 21अ अर है यहां पर correctness सब्सकिरया है यह lass इन नहीं मिस्टैक्स कब दूर करें सिम्पल करना कश्य पदर कि भूना को स्रफ कहा रहा रहा है आपने सिर्फ पर आपना सिर्फ पर फुरुम करते जाने तो आपको फिर copy paste नहीं करना पड़ेगा डिरेक्टी आप वर्ड में जाकर इसको वहीं पर चेक कर लेंगे तो इनके चुक्के अभी कुछ बहुत से लोग ऐसे हैं जो इसके बारे में नहीं जानते हैं ग्रामरी के बारे में समना तो वह लेकर लेकर यूज नहीं किया अग्स का अग्स का और भी यहां से जा नग्स के लिए में जा सो करके लेकि यह है देखे यह हमें पर एक प्रब्लम यह अग्लावी है अग्र मैं मिजिएं के ल्यूद करता हूं तो यह मिस्टेक्स आपकी बिलकुल नहीं होनी चाहिए अगर क्लाइंट ने इस चीज़ को जाकर अबजर्फ किया और आप मिस्टेक्स निकलाई नहीं तो क्लाइंट फिर आपको नेक्स ताम कभी भी प्रोजेक्ट्स असाइन नहीं करेगा अब मैं यहाँ से कॉपी करता हों यहां पर मैं कोल साइट उपना करता हूँ aaa Smallsutuos.com यहाँ यहां पर आगर आप आप डिर्द क्र सकते हैं सेव कर सकते हैं लोग इन किया बोगर वहलभी आप चेक कर सकते हैं लेकिन यह पर आप डेटर आप अपना अकाउंट बना ले मैं जूँँ हूँ कि आरडि यहां पर अकौंट बनाया हुब है लड़ादा मैं टिरेक्ट्ली इसको लॉगिन करता हूँ मैने यहां पर लॉगिन के properly करने के लिए यहां पर शूविकलने के अब प्लगर ना कोपी कि करेंगे तो वह यहां पर searching , स्टार्ट कर देगा ओर आपके सामने यहां यहां पर आपका data जो आप लिखा है उसकी searching करेगा checking plazerism pled Estado check कर रहा है , फिर आप मिलरुन करना इसको आपने दुबारहा से वहां से यहां पर लागे फिर दुबारह आप नगमने प्रेश को पेस्ट करने है तो यह पेस्ट किया और अब आपके सामने यह वला जो फॉर्म ने यह पर पास डाकुमेंट है यह बिल्कुल ओक है इसमें ना प्लेजनिजम है ना ग्रामेर्टिकल मिस्टेक्स है अब करना किया है आपने इनकी मजीद फाइनल सेटिंग करनी है ताके क्लाइन को जब भी डेटा मिले तो बिल्कुल एक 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 बिल्कुल सा अच्छी प्रेजेंटेशन के अजर आपने इसको बना कर पेश करना है ताके क्लाइन जो है वो आपको मजीद आपके साथ काम करने पर अग्रियो अब कन्ट्रोल एक करेबरहे इसको कंट्रोल एक करने के बाद यहां से आपने इसका जो फॉंट है वो time new roman कर देना है फॉंट जो ृष एस है वो 12 कर देन ऐसको आप सैंटरलाइज कर दें। इसको जितनी भी हैडिंगो आप बोल्ड कर दें। इसको पिकाषवाय निद्द इसको आप जटीफ मेर कर दें। और यहां इसको आप जटीफिय कर दें ताकि यह जो फारिथते यह राइः ती LAFE शौर्ट थी चोटी बड़ी लानी थी वो खत्म हो जिए अब जस्टिफाई काम हो गया आपका और मजीद अगर आपने इसको करना है तो आप इसको यहां से डबल स्पेस यहां 1.5 स्पेस कर दें 1.5 स्पेस बेस्ट है तो यह इस तरह से आपका यह डेटा जो है वो मुकमल हो तो वुर्ड की अपना भी ग्रमेर चेकिंग टूल होता है वुर्ड के अंधर भी ग्रमार चेकिंग टूल होता है इंस्टूल होता है वयद विड़ी होता है आप फी अपने आपका यह ब Watts और लुकुल कर दिया है अब आप यह व् pó explained कर लिए अभी तो यह नहां चाहें तो तो दोस्तों ये था ओवराल प्रोसीजर के किस तरह से आप content लिख कर, content किस तरह से आप लिख सकते हैं, किस तरह से आप grammar चेक करते हैं, किस तरह से आप plagiarism चेक कर सकते हैं और finally, मैंने फिर आपको बताया कि आपने इसकी setting कैसे करनी है, तो ये सारा काम जब आप कर लें उसके बाद आप इसको client को by mail, जैसे भी उसने कहा है, आप उसको forward कर दें, send कर दें, तो इंशाल्ला आपको मिजीद काम इस तरह से मिलता रहेगा, तो उमीद करता हूं कि आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी, इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल लाइकर पर क्रिक करें, ताकि हर आने वाली वीडियो इस तरह की जो वीडियो हैं, वो आपको मिलती रहें, अपना बहुत-बहुत ख्याल रखियेगा, अल्ला हफ ये वीडियो में आपको एक बहुत ही जबरदस टिप देने जा रहा हूं, बहुत जबरदस आपको मैं एक नेक्स्ट लेवल पर मूव करवाने के लिए जा रहा हूं, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली 6 साथ वीडियो के अंदर मैंने आपको सारा एक्स्प्लेइन क दीन के assignments करके आप मुझे send करें, मैं आपको उसके उपर अपना feedback दूँगा, तो बहुत से लोगों ने मैं इसा content किया, बहुत से लोगों ने assignments बरावर आकर मुझे send की हैं, और मैं उन assignments के उपर उनको feedback भी दे चुका हूं, और वो सब लोग बहुत ज़्यादा energetic है, तो अब मैं आपका time मजीद waste किये बगएर, मैं अब आपको next level पर लेकर जा रहा हूं, क्योंकि पहले आप सीख चुके है content writing क्या होती है, अब content writing को आपने through out the world, आपने sell करना है, तो freelancing की websites के जिरिए से आपने इसको sell करना है, तो freelancing कैसे की जाएगी, content writing कैसे की जाएगी, content writing को हमने पूरी दुनिया में sell करना है, किस तरह से हम अपनी skill को sell कर सकते हैं, आज की इस video का topic हमारा ये होगा, video थोड़ी सी lengthy होगी, क्यों, क्योंकि मैंने इसमें 2-3 already मेरी published मेरे channel के उपर videos पड़ी हुई है, freelancing क्या होती है, freelancing के लिए कौन कौन सी चीजे required होती है, freelancing, freelancer.com के उप अपनी profile कैसे set करते है, freelancer.com के उपर apply कैसे करते है, ये सारी चीजे मैंने आपको इस एक video के अंदर मैंने add कर देनी है, जो पहले से मेरी videos uploaded है, अगर आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं, अगर आप नहीं देखना चाहते हो, तो आपकी सहुलत के लिए मैंने वो सारी videos इस एक video के अंदर लाके मैंने merge कर दी है, ताके maximum maximum चीजे आपको एक ही spot पर एक ही place पर आपको मिल जाएं, तो लेहादा इस video को शुरू से लेकर end तक देखते रहिएगा, क्यूंकि आपको एक बहुत जबर्दस किसम का आपको एक information मिलने जा रही है, लेहादा time आया कि ये बग writing के लिए एक platform चूज करना है, platform कौन सा है, freelancer.com, बहुत popular website है, बहुत popular organization है, बहुत popular platform है, जिसके उपर आपको हर किसम का project मिल सकता है, आप graphic designer है, आप web designer है, आप content writer है, आप data entry operator है, आप SEO expert है, social media marketing expert है, and everything, कुछ भी आपको आपके पास skill है, जो आप online बैठ के sell कर सकते हैं, इस platform के उपर बैठ के, आप दुनिया जहान में अपनी services को sell कर सकते हैं, तो इस website के उपर हम किस तरह से sign up होंगे, हम किस तरह से इस website के उपर बैठ के हम काम करेंगे, इस website के उपर अपनी profile कैसे maintain करेंगे, इस profile के जिरिए से, जो projects आएंगे, उन प्रोजेक्ट्स को किस तरहां से हमने अप्लाई करना है इन सारी एक्टिविटीज को हमने आज इस वीडियो में सीखना है तो शुरू से लेकिए आज तक वीडियो के साथ कॉनेक्टेड रहिएगा इन्शाला आपको बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलने वाली है तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि freelancer.com पे अकाउंट कैसे क्रियेड किया जाएगा तो आज की जो साइट हमने यूज करनी है जिस साइट पर हमने काम करना है वो साइट है उसका नाम है freelancer.com freelancer.com पे आप जाएं यहां पर जाके तो आपने यहां पर अपना एक अकाउंट क्रियेट करना है बहुत सी साइट ऐसी है जो आपको पे करती है अच्छा पे करती है लेकिन आपको ओफर भी करती है लेकिन उससे पहले कि अगर आप उस साइट को जानने उस साइट पर काम कर है कि यहां पर freelancer.com साइट जो है यह ओपन हो चुकी है अब यह इसका dashboard आ चुका है और ठीक है नीड टू वर्क नीड वर्क डन वर्ट रेट और यह सारा ओवराल इसने न यहां यहां पर explain किया हुआ इसे जो चीज़ में आपको दिखाना चाहा रहा हूँ यहां पर वो देखी गए यहां पर दो करोड़ उनतर लाख यहां पर registered users हैं इसके registered जो इसके पास registered हो चुकी है ठीक है और इतनी जोब यहां पर अब तक पोस्ट हो चुकी है कि करोड़ बतिस लाख सतावा नजार 306 जोब यहां पर पोस्ट हो चुकी है ठीक है और यह इसकी जा कुछ आप जो रफली आपके सामने ना इसे रखा है कि आप यह वह बना काम यहां पर काम यहां से आपको मिल सकता है तो आपने करना है पहले यहां पर साइन आप पर हैं इस आपने क्लिक करना है तो यह आप से कुछ थोड़ी से इंफरमेशन लेगा अपी और डरी तो वो आपने इसको ने साश्निक है वे आपने pre Line 8 करने थाके simpler आकशे की इसे ली आपका अक अका प्रियेट हो सकतें आप च अपना email ID देना है ठीक है अपने रखना है अपने रखना है अपना एक कुछ करना है पासवर्ड अब नीचे दो options आ रही है एक है hire की एक है work की कुछ लोग ऐसे होते हैं को पता नहीं होता कि हमने hire पर click करना है work पर click करना है hire का मतलब वो बंदा जिसने freelancing के जरीए से अपना काम करवाना है वो यहां पर click करेगा hire ठीक है तो यहां पर एदा hire जो है वो freelancer की तोर पर इनके बन जाएगा को इसमें काम करवाना है तो अगर आप काम करना चाह रहे हैं, freelancer के तोर पर आप काम करना चाह रहे हैं, आपनी skill को sale करना चाह रहे हैं, तो आपने click करना है work पे, work पे click कर गे आपने click कर देना है create account, कि ये automatically आपको redirect कर देगा, कि अब अपनी आपने यहां पे relevant skill चूज करनी है, मैंने आपको पहले भी कहा था, कि पहले बात तो पता होना चाहिए, कि आपने कौन सी website पर काम करना है, और आपको भी पता होना चाहिए, कि आपकी skills कौन कौन सी है, अब देखें, यहां पर यह पूरी एक world है, मैं जैसे आपको पहले इतायत है, पूरी दुनिया है, इसमें major categories यह है, आपके सामने कुछ इसमें show की नहीं है, अब इसमें से कौन सी आपके पास skills है जी, मैं कहता हूं जी कि मेरे पास sales and marketing की skills है, sales and marketing में मैं करता हूं जी, internet marketing कर लेते हैं, 10 categories को आप choose कर सकते हैं, 20 skills को आप choose कर सकते हैं, ठीक है, उसके बाद यहां पर देख लेते हैं जी, advertising कर लें, उसके बाद facebook marketing, google adverts, then back to categories, यह चीज़ें आपने कर ली हैं, आप देखें तरह उपर 5 आप select कर चुके हैं, back जाएं, back जाएं आप जी आपके पास writing की skills भी हैं, तो ठीक है writing पर क्लिक करें, जी मेरे पास article writing की skills हैं, content writing की skills हैं, academic writing की skills हैं, देखें कि आगे लिखा भी होगा है, कि इतनी इतनी jobs skills relevant यहां पर available हैं, ठीक है, then में बारी आती है, जी मेरे पास skills हैं, business writing की, blog writing की skills भी हैं मेरे पास, तो देखें उपर उसने 10 skills आप यहां से select कर चुके हैं, ठीक, then continue आपने नहीं करना अभी तक, जब तक आप maximum skills हैं उसको नहीं कर लेते, बात में भी जा कि इसको आप create तो कर सकते हैं, लेकिन बेतर है कि आप यहीं से करके जाएं आगे, तो यहां से कर दें आप continue, continue करेंगे, तो आपके सामने फिर वह आपको एक redirect करेगा, आपके सामने एक page आएगा, इसके उपर कुछ jobs आपको show कर रहा होगा, अच्छा, payment method यहां पर आपको बता रहे है कि कौन सा method आपने यूज करना यहां तो आप PayPal कर ले, verify payment करके PayPal कर ले आप यहां फिर आप इन में से visa card आपके पास है, यह American Express का card है यहां आपके पास master card, master card वही पेवनीर card है, क्या होता है, किस तरह से आप इसको मगवा सकते हैं, अपना account कैसे PayPal में आप active कर सकते हैं, वो लोग जिनके पास है, वह तो easily इसको verify पर click करके आजिए उसका method जो आपको पूरा करेंगे तो वो यह कर सकते हैं, अब करना कि आपने यहां पर करेंगे verify payment, मैं अभी जिन लोगों के पास पेवनीर card नहीं है, वो चाते हैं जी मंते हैं, यह card भी यहां से get कर लें, किस तरह से मगवा सकते हैं, तो free of cost आपके घर के desk के अपर आपको send कर देंगे, तो यहां पर आपने card का number देना होता है, यहां पर आपने देना होता है, उसकी expiry date, card की expiry date लिखी होती है, और security code card की back side पर security code दिया होता है, वो code आपने यहां पर देख के continue कर देना है, तो उसके बाद क्या होगा, आप simply जो है, आपका जी तो यह देखिए, अब मैं यहां पर अपने account में आ चुका हूँ, ठीक है देखिए, आप फरस्टाइम जब आपस पर अपना ID बनाते हैं, sign up होते हैं तो यह उपर आ रहा है कि आपने अभी तक अपने email को verify नी किया, email ID के आप owner है, अगर नहीं मिली आपको तो आप यहां से click करें, recent email पे, recent email अभी यहां से आपको send कर देंगे, email send कर देंगे, आप देखिए जब आप जाकि आपको mail आई है कि नहीं आई, फिल्ला हाँ को email नहीं आई, तो बेतर है कि इसको बाब में आप देख देख देखिए कि बाब में भी आप इसको verify कर सकते हैं, अच्छा अब बात जो है वो यही आ रही है कि किस तरह से हमने अपनी profile set करनी देखिए यह आपका dashboard है, यहां पर कह रहा है जी claim 300 bids for free, कि आपको 300 bids free मिल सकती है, होता कि यहां कि जब आप bid करते हैं तो आपकी bid के साथ वो badge भी show हो रहा होता है, जिसने काम देना होता है, जिसने work लेना होता है, आपकी services को आपकी skills को उसने purchase करना होता है, तो वो बंदा जो है वो show हो रहता है यार इस person को freelancer जो है वो prefer कर रहा है, मतलब कि यह verified person है, लिहादा आपको काम मिलने के चाम सी जो है वो ज्यादा हो जाते है, अच्छा अपी इसके बाद देखें कि यह आपकी overall यह show हो रहा है कि यह आपका name है यह आपकी picture show होगी, यह नीची आपकी बता रहा है कि आपकी profile अपकी complete नहीं है, profile को complete करें, आप different steps है, जैसे यह कहा रहा है कि verify your email, अगर आप अपने email को verify करते हैं तो आपके 5% इंक्रिमेंट हो जाएगा आपकी profile number, 20% है तो email verify करते हैं तो आपको 20%, 25% आपकी email इसके बाद क्या है, आपने जाना है यहां से अपने profile में जाना है, profile में जाकर अपने profile को यहां से करना है update, आप यहां से अपना rate जो है, वो set कर सकते हैं जी मैं पर और इतना rate करूँगा यह करूँगा वो करूँगा, आप देखा कि account कैसे create किया जाएगा, अब हम move करते हैं कि अपनी profile कैसे बनाई जाएगी, अपना username भी दे सकते हैं और अपना email id भी दे सकते हैं, जी login करें इसे, यह यहां समझाएंगे profile, open करेंगे यह आपका जो है यह dashboard है, पहले मैं आपको dashboard पर थोड़ा सा इंटर देता हूँ कि, dashboard में क्या कुछ होगा, जैसे यह आप login करेंगे तो आप dashboard में जाएगे, user name जो भी होगा आपका वह यहां पर आएगा, उसके बाद है जी verify your email अपनी email id जो है उसको verify करें, तो आपको five points पे लेंगे, तो resend email करें, तो आपको email send होगा, कुछ दिर बाद आप जाकर अपना email id चेक करें, वहां आपको mail आई होगी, अचा उसके पाद हम जाते हैं profile कि इस तरह सेट करने है, जो हमारा main काम है, profile पे जाएं, profile पे जैसे ही आप जाते हैं तो इस तरह का interface आपके सामने आएगा, अपने अच्छी से अच्छी जो भी आपकी यहां तो अपनी पिक्चर लगा लें, अगर अपनी पिक्चर नहीं लगा सकते तो आपकी वहना, simple कोई जो है, अपनी sales से relevant आपनी पिक्चर यहां पर लगानी है, अब पहरे क्लिक करेंगे हम edit profile पे, क्लिक करेंगे करने के बाद यहां पाद आप देखेंगी, यूजर नेम तो चेंज यहां फिलहाल नहीं कर सकते हैं आप बाकी यहां पर देखेंगे यहां पर पर लिखना है, headline जैसे लिखा बहों, graphic design, example देला है, एक उसको save कर देना है, तो यहां पर आपने आपको explain करें यहां पर आपने explain कर देना है तो इसको save कर ले उसको बाद यहां पर आपने प्ताना है कि किस तरह से आपका जो पर और रेट के एक घंटे का आप कितना charge करेंगे कि अगर आपको hourly based काम मिलता है तो एक घंटे कितना charge करेंगे मैं फिल्हाल यहां पर आपके पास पढ़ी है तो आप यहां से आप पिक्चर लगा सकते हैं यहां पर पोट्फोलियो एड कर सकते हैं अपने रेसेंटली काम किया हुए तो अपने काम की यहां पर आप शो कर दें दाखे क्लाइंट को भी आता है तो वह आपकी प्रोफाइल को देखने के बाद आपके पोट्फोलियो को भी देख लें जैनि उसके बाद आता है recent reviews किसी परसुन ने आपको रिजी दीए है तो जैसे होते हैं कि फाइल स्टार त्रीश्टार वांको रिजी देता है उसके ब आपको आता है एजुकेशन आपको एक एक एक्सपिरियंस जो है वो एड करके देता हूं दिखाता हूं किस तरह से अपने एड करने है जहां पर आप में लिखना है टाइटल एक्सपिरियंस लिख दिन जी यहां पर content writer company mv solutions time period जी यह मैं हो January starting year कब था January 2015 से I'm currently working here और देलिंग विस और लें सेव करते हैं कि टीका तो यह इसको भी आपको अब यहां से अप एड्ट करें सेव बैसे ही कॉलिप्रिशन कॉलिक्रशन करें पब्लिकेशन अगर आपने कोई ऐसा पबली ऐसा कोई आर्टिकल आपका जो पब्लिश हुआ हो को यापकी चाहिब है तो उसको भी आप यह पर शूर करें तापी आपकी जो ने वेबसाइट श्क्राइब करें ज्यादा पावर्फुल हो सके उसके बात यहां पर है यह यह वह हैं है जो आपने वहाल लिखी है अगर आपने कोई यहांपर स्वेक्ट कर लिया तो इसको आप पर प्रिमॉफ करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर इसकेल्स पर क्लिक करके आप इसको मुझेद भी सैट कर सकते हैं, कि यह नहीं मैंने यह गलती से एड़राइसिंग पर क्लिक कर लिया था ल्यादा यह नहीं चाहिए, तो आप यहाँ पर अपनी कोई ओब स्कील्स यहाँ कर सकते हैं इनको लेस्ट भी कर सकते हैं बढ़ा भी सकते हैं लेकिन मैक्सिमम जो है वो 20 हो सकते हैं मिनिमम एक एक वन तो 20 आप जो भी चाहें इस पर रख सकते हैं यह सारा जो प्रोसीजर था यह था किस तरह से आप पर अपनी प्रोफाइल जो है वो सेट करनी है प्रिट भी आजयता है यहां पे सारी जो एग टर्म लेक्ट प्रिश्ट अप्डेट होना शुरू हो जाती है तो आप उनके साथ कभी भी कॉंटक्ट कर सकते हैं लेकिन एक चीज बस आपने यहां पर ख्यार रखना है कि यहां पर कभी भी आपने अपना परसनल कॉंटक्ट आप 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 कर सकेंगे तो नेक्स टैम कभी भी आप लाइस परसन के साथ कॉंटक्ट ही नहीं कर सकेंगे ठीक है ना वो कर पकर ना आप कर सकेंगे सकाइबं यहां पर बात कर सकते हैं तो वह आप यहां पर जो हैंतिंग अधर वावज बाकि जो चीजाश करते हैं वह यह मद्याट अपने परसनल इंफरमिशन अपनी करेंगे अब हम देखेंगे कि इस तरह से हमने एक प्रॉजक्ट के लिए करना भीड कैसे करनी है बिडिंग करेंगे तो ही हमें अगसे response मिलना है तो ही अगसे clients ने हमें वो प्रॉजक्ट award करने तो उसके लिए बिडिंग कैसे की जाएगी अब हम चलते हैं कि बिडिंग को सीखते हैं बिडिंग कैसे की जाएगी तो उसके लिए मैं आपको यह बताता चलूँ कि आपने हर प्रोजेक्ट के ओपर बिट नहीं शुरू कर देनी है यहाँ पर यह वेबसाइट जो है यह जैनरल है इसके ओपर हर किसमर काम आता है इसके उन्दर आपको content writing का काम में मिलेगा ठीक है content writing का काम मिलेगा data entry काम मिलेगा graph free designing का काम मिलेगा उसके लाब वेब development का वेब designing का बहुत सारे आपको यहाँ पर projects जो हम मिलेंगे जैसे देखें यहाँ पर इस तरह के notifications आपको मिलेगे जब आप login होते हैं तो इस तरह के आपको notifications आते रहेंगे तो इसका मतलब है कि कोई भी recently recently कुछ seconds पहले data entry काम यहाँ पर किसने पोस्ट किया है तो उसका आपको एक notification पर जाएंगा अगर आप चाहें तो इसके उपर आप bid कर सकते हैं उससे पहरे जादर जाते मैं आपको यह बता दूँँ यहाँ पर कि जैसे ही आप login होगे तो यहाँ पर आपके सामने जिस तरह यह आपका dashboard है यह जो area है यह आपका dashboard कहलता है और यहाँ पर देखे नज़र आ रहा होगा को claim 300 bids for free आपको यहाँ से 300 bids जो हैं वो free में मिल ज ठीक है तो वो area यह देखें आपको यहाँ पर यह नज़रा रहा होगा यह antenna sign बना होगा है ठीक है यहाँ पर आप जाएंगे तो यहाँ पर देखें यह यहाँ पर यह आ रहे हैं यह चीज़ें आप यहाँ पर upload हो रही हैं यहाँ से आप different किसम के view project feeds पर आप जाएंगे यह चाहम से आपने देखने हैं कि कौँशा project आपके fields से relevant है उसको देखें उसको click करने के बाद शेखें किया आपक्तान सकते है नहीं कर सकते हैं अगर कर सकते तो आप उस पर click करें जो है वो पूँस पर mit करके अबने बिट्स आए ना करें ठीक है यह देखें यह जो है ना वो आ रही है चीजे आशा है फ्यू सेटिन्स अगो ऐनीड सम् marketing with internet marketing YouTube video clips article writing project article writing project कह रहे हैं जी किसको आप देखें तरद यह हम कहते हैं जी जैसे कि मैं as a writer हूं तो मैं writing के काम के ओपर bid करूँगा तो इस पर click करें जब उस पर click करेंगे तो इस तरह का interface आपके सामने open होगा जी देखें यह article writing project से इसके ओपर इस ताइम 14 bids हो चुकी है average जो आ रही है वो 7 dollar पर और है और client ने क्या कहा होगा जी कि मैं आपको 2 dollar से 8 dollar पर और तक दे सकता हूं फिलहाल यह open है जब यह client किसी को पर यह काम दे देगा यह काम किसी को दे देगा तो फिर क्या होगा यहां पर यह close आ जाएगा फिलहाल यह open है अच्छा उसके बाद है प्रोजेक्ट करना है ठीक है अच्छा उसके बाद है जी कि यह security required है और दूसरा इस पर आप जो है वह bid फिलहाल नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते क्योंके इसने यहां पर certification मांगी है कि आपके पास यह certification है तो आप इसके उपर जो है वह bid कर सकते हैं अधरवाइस आप बीड नहीं कर सकते हैं ठीक है तो यह certification लेने का जो प्रोसेस है यह एक अलग matter है अलग topic है वह बाद में बिसक्स कर लूँगा कुछ यह पर test होते हैं यहां पर freelancing के तरफ सगर आपको टेस्ट पास करते हैं तो आपको badge मिलता है यह देखें जितने इस bids की होंगे यह बाद बैज इंग सबके साथ बैज है अगर badge आपके पास आया तो आप bid कर सकते हैं अधर यह आप बैज नहीं कर सकते है ठीक है तुबारा सब्सक्राइब कर सकते हैं क्रियेटर रेराइट यूट्यूब कि एनलाइज समवन सब्सक्राइब कर से ने जो भी आपकी requirements होती है उसके recording जो है यह इसमें यहां पर शो किया होता है फिल आप मैं यहां पर कतम डेटा एंट्री डेटा एंट्री यह कह रहा जी 23 बीड हो अपने को पे होगा आपने कोशी करनी है कि आपने मिनिममम प्राइस रखें ताके क्लाइट आपके तरफ attract हो 25 अगर आप 25 रखते हैं तो यह 6.5 जो है यह इसकी website की fees है और आपके जो बीड होगी वो 31 की count होगी driver in कम से कम time दें ताके क्लाइट आपके तरफ आपके तरफ आपसे contact को करें at least ठीक है यहां से आपने pay to you आपको कितना पे होगा उसके बाद यह सब कुछ पे करने के बाद आपकी जो bid place होगी वो 31 की होगी ठीक है इसको roundabout कर दें आप 24.5 कर लें यहां 23.5 कर लें आपको जो है वो round figure मिल जाए अच्छा जी 30 डॉलर्स जो है वो आपको पे होगे एक दिन में आपने उसका time रख है अप कर दें place bid यहां से आपको कहेगा जी आप अमना bid को जो आप sponsor कर लें इसके chances आपको मिलने के बहुत जयाता होंगे यह है तो वो है वो है तो यह है यह बहुत सारी बातां को बताएंगा लेकिन आपने इसको कर दें no thanks अब यहां पर आपने लिखना है कि आप यहां पर अपने proposal को explain करना है कि आप client को क्या कहना जा रहे हो ठीक है तो यह मैंने आपके लिखके रखा हुआ है इसको आपने पास लिख लें इसे ठीक है इसको आप लिख लें अपने पास मैं इसको पहले यहां से copy करता हूं और यहां पर लाकर मैं इसे paste कर देता ह करने के बाद आपने करना है सब्मिट प्रॉपोजल इतना सा का अपने करना है यह देखिए आपको मेसिज आ जाएगा ग्रेट विए प्लेस्ट सक्सेस्फुली गूड जोग अब यह सब लोग जो है वो इस पर बीड कर रहे हैं और हमारा भी यहां पर यह देखिए आ गया मह माया को यह सब कुछ जो इन एक्स्ट एकश्पेर्यह दो सब्सक्राने के बीड की होगी होगी यहां पर शाएगू ह से आपने किसी भी प्रोजेक्ट की उपर बिड करने है यह विनिंग बिड की जो स्ट्व्ज है वो यह है कि आपने प्रास काम रखनी है दूसरा आपने ट आपको कम से कम प्राइस में आपका काम कर दूँगा शूरू शुरू में आप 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 ने अब देखें यहां पर कुछ आपके उपर बीडर्स है जिनके जो ना प्रोफाइल के साथ देखें आ रहा है यह रेटिंग आ रही है 20 रिव्यू है 90 रिव्यू है 12 रिव्यू है तो यह रिव्यू देने के लिए आपको ना शुरू में थोड़ा सा एफट करने बड़ेगी आप कम प्राइस रखें और क्लाइन को अच्छा काम परफॉर्म करके दें तो वह आपको रेटिंग देगा फिर आइसा ऐसा जब आपकी मार्किट बन जेगी ना अब तो यह बहुत है बेस्ट हो जाएगा ठीक है तो उसके लिए उसके बाद आपके पास यह सब चीज़े आ जाएं और आप आपको लगे यार मैं कुछ कर सकता हूं यहांपर और मैं इसली जो है ना वह अपनी मार्किट बना सकता हूं तो फिर आपने जो है ना वह अपन बना सेके अब देखें यanki नी वी अबोन ब्रडोग ना ईंसाद लिंगे सादधेडे जैसे हमारी स्पेस्ट्राइस इसे ही इनकी अब इसके प्रण होग्य के कहीं पर इए कंपर जो से कहले इस ये आ ज़िए और में पर रख कियोत फ़र्गों पहराइ निथी and होता है कि जब आप यहां तो message आ लेता है, यहां तो आपको message आ जाजएगा कि आपको slash client ने काम दे दिया है, आपको mail भी आजएगी message भी आ जाएगा, आप ऐसा करें कि आपके पास mobile है तो उसमे कर तो आ इन्सेड़ दॉटोट कम की जो application ने वह भी install कर लें, कि कोई भी क्लाइंट आप से कॉंटेट करता है तो उसका आपको नोटिकेशन आपके मुबाइल पर आ जाएगा तो इसलिए आपका 24 आपको लैप्टॉप के साथ लगके बैठा नहीं पड़ेगा मुबाइल आपके पास कभी मैसेज आएगा तो आप वहां से एप्लिकेशन के जरूँ अप्लाइगा उसको सेंड कर सकते हैं तो यह देखें यहां पहार है जी गूगल गूगल ब्ले और अप्सटोर दोनों पर आपको वहां से डाउनवड करके तो यूज कर सकते हैं ठीक है बाफ का ऐसे होता है कि क्लाइंट जो है ना वह आपको इनिशिल तोर पर जो अगर देन आप उसके साथ जो है वह चैटिंग बारा कहा सकते हैं तो इसके लिए आपने करना क्या है कि मैं आपको यहां बहुत बताता जलूँ कि जो गल्तिया मैंने की है वह आपने नहीं करने ठीक है नहीं तो मैं चाहता हूं कि मैं आपको वह सारी इंफर मिशिल दूँ कि जो मिस्टेक्स मुझ से हो चुकी है वो आप ना करें ठीक है तो अब क्या करना है आपने जब भी आप क्लाइंट आपको यहां से आगे पूछता है न तो आपने इसको फरस्ट आफ वाल तो उसके सारी जो भी कुस्टन आप उससे पूछना चाह रहे हैं काम से रिलेटि करना कि उससे अपना इमेल आईडी दे सकते हैं तो यहां पर आप पॉन्टर करो तो हम फवैबस यहां वेबस में आपको देख लिया यहां अपना इमेल अकाउंट यहां चाहर है कि आप परसंड के साथ तो वह लाइफ टाइम उसको परसन के साथ आपका जो contact है वो disable कर देंगी, आप message करते लेंगे, वो आपको message करता रहेगा, लेकिन आप दोनों को कोई message receive नहीं होगा, ठीक है, तो आपने कभी भी अपने यहाँ पर personal contact, personal information आपने यहाँ पर share नहीं करनी, हाँ, यह है कि आप यहाँ पर अपना Skype ID share कर सकते हैं, अपना जो WhatsApp number आप वो share कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपने यहाँ पर Gmail ID, कोई भी email ID जो भी जिसका आप use कर रहे हैं, वो आपने यहाँ पर show हर्गीज, हर्गीज, हर्गीज नहीं करना रहे, तो आप ब्लॉक हो जाएंगे, उस person के साथ contact नहीं कर पाएंगे, ठीक है, तो यह इस तरह के copy, copy करना है, ठोड़ा वो change कर लें, आपने जो जो भी आप में जीद best of the best लिख सकते हैं, वो लिख कर रखने आपने पास, जब भी कोई कोई कवी आपने proposal send करना हो, तो इसी को copy लिया, पेश कर दिया, टाइम आपका बोजय बच जाएगा, तो दोस्तो, आपने freelancer.com के उप अपर account कैसे बनता है, ये सीखा, freelancer.com के उपर profile कैसे set होती है, ये चीज़ सीखी, freelancer.com के उपर bidding कैसे करते हैं, ये सीखा, ये सब कुछ आपने इस एक वीडियो में सीखा है, उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बड़ी अच्छी लगी होगी, बहुत पसंद आई अपने दोस्तों के साथ share जरूर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इसको share करें, वीडियो को लाइक कर दें, और एक अच्छा सा comment कर दें, मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्यार रखिएगा, happy learning, अलाँ आफेज. बास बास आई हो एक वीडियो को आपना खिए हैं, चाले को आपना ख्या जिए था झीएगा जरूर में हूजार आई हैं, तब तक का मिल आई होुआ का